जय हिंद, नमस्कार, मैं सुनील वर्मा आपका स्वागत करता हूं Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर। आप सभी को गुड आफ्टरनून, आप सभी का स्वागत है एक नई शुरुआत में। आज ही जो नई शुरुआत होने जा रही है यह एक मील का पत्थर साबित हो सकती है अगर आप मेहनत सही दिशा में करते हैं, अगर आपके पास पेशेंस है, अगर आप जो है कि मेरे साथ हाथ पकड़कर अंत तक चलना चाहते हैं। हम एक ऐसे सेगमेंट को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसके विषय में अगर आप यूट्यूब से पूछेंगे कि भैया हमें UPSC CSE के लिए निबंध लिखना है, कुछ क्लासेस बताओ, तो कहीं पर एक क्लास मिल जाएगी, कहीं पर दो क्लास मिल जाएगी, कहीं पर कोई बताएगा कि निबंध ये होता है, कहीं पर कोई बताएगा निबंध ऐसे लिखा जाता है, लेकिन कोई आपके साथ मेहनत कंटिन्यूस नहीं करता है। इसलिए नहीं करता है क्योंकि जो बच्चे कोर्स खरीदते हैं उनको पता है निबंध ही सिर्फ पंद्रह घंटे की, बारह घंटे की क्लासेस कम से कम बीस बीस हजार, पंद्रह पंद्रह हजार, दस दस हजार रुपए में बेची जाती हैं और लोग खरीदते भी हैं। खरीदते वो हैं जिन्हें पता है कि दरअसल इसमें छुपा क्या है। यह एक अथाह खजाना है आपके लिए नंबरों का। जैसे अगर मुझसे कोई पूछे कि मैं UPSC CSE को क्रैक करना चाहता हूं, मैं कोई रैंक लेकर आना चाहता हूं, वो भी फर्स्ट अटेम्प्ट में, अपने पहले ही प्रयास में, मुझे क्या-क्या करना चाहिए, तो मैं उसको दो ही चीज बोलूंगा। पहला ये कि ऑप्शनल का चुनाव सही से करो, दूसरा ये कि निबंध पर जी जान लगा दो, क्योंकि यह ऐसा जो सेगमेंट है जहां पर आपको हो सकता है साठ से सत्तर नंबर भी मिले और यह भी हो सकता है कि आप एक सौ सत्तर से एक सौ पिछहत्तर नंबर भी लेकर आए। इसका मतलब यह है कि यहां पर जो नंबर का वेरिएशन है वो बहुत ज्यादा होता है। अब आपका प्रयास कहां तक है, अर्थात आप कम नंबर वाले हैं या अधिक नंबर वाले, यही क्या करना है, ये क्लास डिसाइड करेगी। तो आज से जो हमारी ये जर्नी स्टार्ट होने जा रही है ये बहुत ही शानदार होगी, लेकिन इसको शानदार बनाने के लिए आपको अपने साथ एक संकल्प लेना होगा। संकल्प ये कि भैया अगर इसका इंपॉर्टेंस इतना है तो हमारा भी प्रयास भी बड़े स्तर का होना चाहिए। बड़े स्तर के लिए ऐसा कुछ नहीं है कि यहां पर आपको पैसा देना है, आपको जो है कि यहां पर चालीस पचास घंटे की क्लास करना है। लगभग पंद्रह से बीस घंटे आपको मेरे साथ बिताने होंगे और बहुत ही केयरफुल तरीके से, बहुत ही सतर्क तरीके से आपको क्लास में बैठना होगा। तो चलिए हम अपनी इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं। मैं आगे बढ़ूं उससे पहले प्लीज मुझे एक बार बता दीजिए, क्या मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है? क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं? चलिए सब लोग एक बार बता दीजिए, कंफर्म कर दीजिए, एक बार कंफर्म कर दीजिए।
Good afternoon, good afternoon. इस सेशन को बच्चों इतना शेयर कर देना ना, इतना शेयर कर देना, सही बता रहा हूं, जो आपको कंटेंट मैं देने जा रहा हूं, मैं किसी कोचिंग संस्थान का नाम नहीं लूंगा, लेकिन मैं आपके साथ दावा कर रहा हूं, किसी चैनल पर कितने भी बड़े एजुकेटर हों, कितने भी मिलियन सब्सक्राइबर हों, ये जो प्लेलिस्ट बनने जा रही है ना, इस प्लेलिस्ट के कंटेंट के आगे कोई नहीं टिकेगा। व्यूज हमारे लिए इंपॉर्टेंट ही नहीं है। हमारे लिए जो इंपॉर्टेंस रखता है कोई चीज, वह है आपका सिलेक्शन, आपका लक्ष्य। तो हम उस लक्ष्य तक आपके साथ चलना चाहते हैं और चलना इतने दमदार तरीके से चाहते हैं कि आप गर्व से कह सको, पैसा नहीं है लेकिन Result Mitra है। और Result Mitra दिखाने जा रहा है कि उसके पास क्या-क्या छुपा हुआ है, क्या-क्या खजाना है। हम हर चीज यूट्यूब पर इसलिए दे देना चाहते हैं ताकि कोई भी ऐसा भाई बहन जिसके पास पैसा ना हो, वह कभी अपने सपने के पीछे चलना, दौड़ना, भागना छोड़ ना दे। कभी उसको यह ना लग जाए कि नहीं मेरे पास तो कोचिंग की सुविधा नहीं है, मेरे पास तो इस विषय का कोई शानदार क्लास नहीं है। आप देखो कैसी क्लास यहां पर स्टार्ट होने जा रही है। ज्यादा बड़ी बात नहीं कह रहा हूं, एक हफ्ते अगर इस क्लास में अपने आप को आप रोक पाए तो आपसे बेहतर कहीं पर कोई नहीं है, ये मैं दावा करता हूं। लेकिन इसके लिए आपको मेरे साथ मेहनत करना होगा, जो मैं बताऊंगा उसको दिल और गहराइयों तक उतारना होगा ताकि आप समझ सकें कि मैं चाहता क्या हूं। चलिए हम इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं। एक बार सेशन को तेजी से शेयर कर लीजिए आप लोग, ठीक है। तो आपकी UPSC के लिए हम निबंध की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और निबंध का यह जो पूरा सेगमेंट है लगभग 20 घंटे में होने वाला है। मैं कैसे आगे बढ़ूंगा उसके लिए मैं आपको एक जो है कि फ्लो चार्ट दिखाता हूं, जिससे आपके जितने भी डाउट्स होंगे सब आपके दूर हो जाएंगे। आप यहां पर जो स्क्रीन पर आता जा रहा है उसको देखते चलिए और उसी से आप अंदाजा लगा लेंगे कि हमारी जो तैयारी है वह किस डायरेक्शन में आगे बढ़ने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे यह जो निबंध वाला सेगमेंट है, आखिर UPSC CSE अर्थात सिविल सेवा परीक्षा में इसका इंपॉर्टेंस क्या है और इंपॉर्टेंस को कैसे देखेंगे कि भैया कितनी नंबर का पेपर होता है, किस तरह का पेपर होता है। फिर देखेंगे कि क्या इसका कुछ सिलेबस है और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि मात्र दो लाइन का सिलेबस है, लेकिन यह दो लाइन का सिलेबस इतना खतरनाक है कि जिसने इसको समझ लिया वह तो समझ लो उसने UPSC CSE के क्षेत्र में अमृत पी लिया, और जिसने इसको हल्के में लिया समझ लो उसने अपने रिजल्ट से अपने आप को टाटा बाय बाय खुद कर लिया। ये आपको दिखाना। तो यहां पर हम सिलेबस पर बात करेंगे, उन दो लाइनों पर बात करेंगे, फिर उन दो लाइनों को डिकोड करेंगे।
फिर यहां पर है कि UPSC आखिर निबंध के माध्यम से वो क्या परीक्षण करना चाहता है। जैसे मैं आपसे, आप मेरे पास आए किसी इंटरव्यू के लिए, किसी भी चीज के लिए या किसी भी तरह से हम लोग जुड़ना चाहें, तो स्वाभाविक है कि आप वही बातचीत करेंगे जो मुझे प्रभावित कर सके। तो अगर आप किसी का नजरिया समझना चाहते हैं कि आखिर वो पेपर करवा रहे हैं, उस पेपर के माध्यम से वो कुछ चेक करना चाहते हैं, क्या चेक करना चाहते हैं, अगर यह हम समझ गए तो यह समझ लीजिएगा कि हम उनकी डिमांड को पूरा करने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे। तो यहां पर हमें यह देखना होगा कि आखिर इतने पेपर थे, जीएस ऑलरेडी है हमारे पास, जीएस के चार चार पेपर है, ऑप्शनल है, फिर आखिर ये क्यों रखा गया है निबंध, और निबंध जो रखा गया है क्या सोच के रखा गया है, इसके माध्यम से UPSC क्या चेक करेगा। और अगर हमने UPSC क्या चेक करेगा यह जान लिया तो समझ लीजिए हम उसी अनुसार तैयारी भी करेंगे। जब तक हमें यह नहीं पता होगा कि आखिर एग्जामिनर हमसे जानना क्या चाहता है, तो हम तैयारी कैसे करेंगे, किस डायरेक्शन में करेंगे, किस माइंडसेट के साथ करेंगे। तो यहां पर हम UPSC के माइंडसेट को समझने का प्रयास करेंगे। फिर अगला प्रश्न जो होगा जिस पर हमें बात करना है कि एक अच्छे निबंध में क्या-क्या होना चाहिए। अर्थात जितने भी आप टॉपर्स देखते हैं, चाहे आप निशांत जैन को देख लीजिए, है ना, चाहे रवि सिहाग जी को देख लीजिए, जितने भी टॉपर्स देखते हैं उनके अंदर एक कॉमन चीज मिलेगी, निबंध बड़ा शानदार लिखते हैं। कैसे लिखते हैं मैं वो भी बताऊंगा। तो आखिर एक अच्छे निबंध में क्या होना चाहिए उसको भी हम यहां पर समझेंगे, पॉइंट्स में बताऊंगा सभी चीज। फिर निबंध में कौन-कौन से डायमेंशन होना चाहिए, क्योंकि जब हम अभी निबंध पर बात करेंगे तो हमें ये पता चलेगा कि निबंध में उत्तर नहीं लिखना भैया, ये कोई प्रश्न नहीं है जिसका उत्तर हमें 1000 से 1200 शब्दों में लिखना है। निबंध में तो कुछ और करना है, और जो करना है उसमें एक बहुत बड़ा खेल है डायमेंशन का। डायमेंशन को बस इस रूप में समझिए कि किसी घटना पर आप कितने एंगल से विचार कर सकते हैं। जैसे कल जो है भूकंप की घटना हुई, इस भूकंप के घटना को कितने डायनामिक तरीके से आप देखते हैं, यही आपका डायमेंशन होगा। तो हम समझेंगे कि आखिर यह जो निबंध होता है उसमें डायमेंशन का खेल क्यों होता है और क्यों हमें डायमेंशन विकसित करना चाहिए और हम कैसे डायमेंशन विकसित कर सकते हैं और कौन-कौन से डायमेंशन पर हमारी पकड़ मजबूत होनी चाहिए। उसके बाद हम ये देखेंगे कि एक अच्छे निबंध के लिए आपको क्या करना चाहिए, अर्थात आप क्या-क्या करेंगे, मैं वो भी आपको बताऊंगा कि किस तरह से भैया बोलना लिखना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि बोलिए लिखिए, सिर्फ पढ़िए नहीं। आप ग्रुप डिस्कशन करिए, आप जो है कि टेस्ट सीरीज ज्वाइन कीजिए। हम बेच नहीं रहे हैं तो ये मत समझिएगा अच्छा गुरुजी यहां पर बेच रहे हो इसलिए टेस्ट सीरीज हमारे पास नहीं है। तो मैं बता रहा हूं कि यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या करना चाहिए, आज से ही क्या-क्या करना चाहिए वो मैं बताऊंगा।
फिर उसके बाद हम जो है निबंध लिखने का प्रयास करेंगे। अर्थात आज जो हमारा सेशन है, हो सकता है हम यहां तक पहुंचे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि निबंध लिखा कैसे जाता है। और निबंध जब लिखा जाएगा तो मैं बताऊंगा निबंध एक विधा है, एक जेनर है, एक तरीका है, लिखने का एक मॉडल है। तो दरअसल ये निबंध का कॉन्सेप्ट विकसित कैसे हुआ, इसको अगर आपने समझ लिया तो आप ये समझ पाएंगे कि दरअसल जो आइडियल निबंध होते हैं उनमें क्या-क्या होना चाहिए। फिर मैं आपको बताऊंगा कि भाई कोई भी जो निबंध होता है, जैसा कि आप बचपन से लिखते आए कि उसकी एक प्रस्तावना होगी जिसको आप भूमिका भी बोल सकते हैं, इंग्लिश में रेफरेंस बोल सकते हैं, है ना। फिर रेफरेंस में हमें कितना लिखना चाहिए। अच्छा, जब हम रेफरेंस पर बात करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा कि रेफरेंस कितने तरीके से लिख सकते हैं। जैसे क्या रेफरेंस हम कहानी के माध्यम से स्टार्ट कर सकते हैं, तो आप कहेंगे हां सर कर सकते हैं। मैं कहूंगा कि क्या हम कविता के माध्यम से, बिल्कुल कर सकते हैं। क्या हम किसी कोटेशन के माध्यम से, बिल्कुल कर सकते हैं। क्या मैं कोई प्रश्न उठाकर कि अपनी रेफरेंस में सिर्फ सिर्फ मैं उस निबंध पर 20 प्रश्न उठाऊं कि जैसे मान लेते हैं निबंध में ये आया कि भारत में जो आर्थिक विकास हुआ है वह समावेशी है या नहीं, समावेशी नहीं है। अब आप इस पर क्या करना, आपको लिखना है। अब मान लो यही प्रश्न है तो मैं यहां पर क्या करूंगा, विकास के संदर्भ में कि विकास क्या होता है, विकास के पैमाने क्या होते हैं, विकास अगर होता है तो उससे जीवन शैली में क्या-क्या बदलाव आता है, मतलब इतनी ज्यादा क्वेश्चन मार्क। तो मैं आपको बताऊंगा कि जो प्रस्तावना होती है कितने तरीके से लिखी जाती है, स्टोरी के माध्यम से, कोटेशन के माध्यम से, कविता के माध्यम से, किसी सूक्ति के माध्यम से, एक प्रश्न की शैली में, दार्शनिक शैली में कैसे लिखा जाता है, है ना। हर तरह के जितने भी प्रस्तावना के 7 से 8 प्रकार हैं सभी मैं तरीके बताऊंगा। और आपको यहां पर यही ध्यान देना होगा कि आपके लिए कौन सा फिट है, क्योंकि ध्यान दीजिएगा यह एक ऐसा सेगमेंट है जहां पर सबकी ओरिजिनलिटी निकल कर आनी है, सबका अपना अपना क्रिएटिव तरीका निकल कर आना है। तो आपको बस यह समझना है कि इस पूरे सेगमेंट में आप कहां फिट बैठते हैं, जो चीज आप सबसे बेहतर कर सकते हो। मैं आपसे कहूंगा कि जैसे प्रस्तावना, मैं 7 से 8 प्रस्तावना बताऊंगा, लिखने का भी प्रयास आपके साथ करूंगा। अब आपको डिसाइड करना होगा कि आप प्रस्तावना किस तरह से लिखेंगे, किस शैली में लिखेंगे। फिर आएगी बात मेन बॉडी, तो मैं आपको बताऊंगा कि प्रस्तावना में हमें कितने शब्द खर्च करने हैं, मेन बॉडी में कितने शब्द खर्च करने हैं, मेन बॉडी भी जो होगी उसमें हमें पॉइंट वाइज लिखना है या पैराग्राफ में, और अगर पैराग्राफ में ही लिखना है, पॉइंट वाइज में नहीं लिखना है, तो पैराग्राफ कितना छोटा बड़ा होना चाहिए, एक पैराग्राफ को दूसरे पैराग्राफ से कैसे जोड़ेंगे, ये सभी चीजें मेन बॉडी की बात करेंगे। फिर आएंगे कंक्लूजन, और मैं आपको बताऊंगा बहुत से लोग कंक्लूजन का मतलब ये समझते हैं कि अच्छा यहां तक जो लिखा है उसका निष्कर्ष। अरे नहीं भाई, यहां पर जो लिखा है उसका निष्कर्ष नहीं, आप क्या कहना चाहते हो, आप कौन सी दिशा देना चाहते हो, आपको जो टॉपिक दिया गया था उस पर आपने कई तरह के विचार किए और विचारों के माध्यम से आप क्या स्टैंड लेते हो, क्या आप कमियां बताते हो, क्या उन कमियों का समाधान बताते हो। तो मैं बताऊंगा आपको निष्कर्ष कैसे लिखना है, कैसे इसमें पॉजिटिविटी डालना है, कैसे इसमें यहां तक आपको जो एग्जामिनर है उसको बांध कर लाना है। अर्थात वो पढ़ना यहां से चालू करे, लेकिन उसको कैसे आप यहां तक लाओगे और कैसे उसको मजबूर करोगे। देखो हमने जो लिखा है ना, ऐसा किसी और ने नहीं लिखा। और जिस दिन आप ऐसा कर ले गए कि आपका एग्जामिनर आपका निबंध की कॉपी देखे और देखते ही समझ जाए, अरे ये तो बहुत रचनात्मक कोई व्यक्ति है, और बस वो पेज पलटते चला जाए और फिर यहां पर आए और फिर वो कहे कि बताओ कितना नंबर चाहिए। आप बस उससे ही कहना कि देखो ये 250 नंबर का जो पेपर है, हमें कम से कम 170 नंबर चाहिए। समझ रहे हो, 250 के नंबर के पेपर में 170, 175 अगर ये कर ले गए, दुनिया का कोई भी व्यक्ति आपसे बेहतर नहीं है। आप जो रैंक चाहोगे वो आज लिखकर रख लो, लेकिन लिखकर रखने से सिर्फ नहीं होगा, आपको यहां पर वो चीज दिखानी होगी। तो पूरी जो हमारी जर्नी है यहां तक हमें आगे बढ़ना है। अब स्वाभाविक है कि मैं हमेशा यह मानकर चलता हूं कि आप एक अभ्यर्थी हैं, एक सीरियस स्टूडेंट हैं जो UPSC को क्रैक करना चाहता है। मैं बिल्कुल भी ये नहीं मानने वाला हूं कि आप एसएससी के स्टूडेंट हैं, आप सिर्फ कूद फांद करना चाहते हैं। जैसे आज तक यूट्यूब पर क्यों नहीं आपको कोई प्लेलिस्ट मिल जाती, क्यों नहीं कोई एजुकेटर आकर पूरा कंटेंट अपना दे देता, या क्यों नहीं उस कंटेंट के माध्यम से कोई यह कह देता कि देखो इस कंटेंट को यूज करो, इस पूरी प्लेलिस्ट को खत्म कर जाओ और देखो तुम्हारा निबंध लिखने का तरीका बदलता है कि नहीं। क्यों नहीं कोई कहता? दरअसल इसलिए या तो एजुकेटर मेहनत नहीं करना चाहते हैं या फिर उन्हें अपने कंटेंट पर भरोसा नहीं है। मैं यहां पर मुझे अपने कंटेंट पर, मैं आपको अपने भी निबंध दिखाऊंगा, जो निबंध आज से मैंने लगभग 15 साल पहले लिखे थे। 15 साल पहले मैं कितना शानदार निबंध लिखता था वो आप भी देखेंगे, और मैं चाहूंगा जितना बेहतर मैं लिखता था उससे 10 टाइम 100 टाइम ज्यादा बेहतर निबंध आप लिखो, क्योंकि आपको सिलेक्शन लेना है और मैं आपके सिलेक्शन के साथ आपके साथ आगे बढ़ना चाहता हूं। तो समझ पाए कि हमें कैसे कैसे आगे बढ़ना है, इसलिए मैंने पूरा चीज दिखा दिया ताकि सभी चीजें आपकी क्लियर हो जाए एक एक मुद्दे पर। जैसे हम यहां से अपनी जर्नी को चालू कर रहे हैं, मुझे नहीं पता ये क्लास कब खत्म होगी, मुझे ये भी नहीं पता ये कितने घंटे में होगी, मुझे सिर्फ ये पता है कि जो मैं आपको देने आया हूं वो नहीं है यूट्यूब पर, वो नहीं है पेड क्लास में। पेड क्लास भी है मेरे पास। आप में से कई स्टूडेंट ने मुझसे कहा कि सर हमारे पास एक क्लास एक क्लास है। मैंने उनसे बस इतना ही कहा है, 15 घंटे मेरे साथ, बाकी उन क्लासेस को कंपेयर कर लेना, चाहे आपने 10,000 में खरीदी हो या 20,000 में खरीदी हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो जब कोई एजुकेटर इतना कह रहा है तो इसका मतलब है कि आपको चेक करना चाहिए, भरोसा नहीं करना चाहिए। और जब चेक करना चाहिए तो सेशन को फिर से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, उन भाई और बहनों तक तो फिर से इस क्लास को पहुंचा दीजिए जिन तक ये क्लास अभी तक नहीं पहुंची। चलिए हम अपनी जर्नी को स्टार्ट करते हैं, ठीक है? Clear clear clear, okay okay, ठीक है। एक बार सभी लोग थंबनेल बना दें, एक बार सभी लोग पॉजिटिव थंबनेल बना दें, एक बार सेशन को शेयर कर लीजिए, कर लीजिए, तेजी से कर लीजिए, प्लीज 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 प्लीज। चल एक बार कर लीजिए। तो आइए हम अपनी जो जर्नी है यहां से स्टार्ट करने जा रहे हैं UPSC में इंपॉर्टेंस के विषय में। आइए, ठीक है, आप भी मेरे साथ लिखना चालू कीजिए, ठीक है। UPSC में निबंध, और हम जिस सेगमेंट पर बात करने जा रहे हैं वह है महत्व, अर्थात इंपॉर्टेंस। अब इस महत्व को समझने के लिए आप कुछ चीजों पर विचार कीजिए। जैसा कि आपको पता है कि आपके पास जीएस के चार पेपर हैं, उसके साथ और जो है कि ऑप्शनल के भी दो पेपर हैं, और यहां पर जो निबंध का पेपर है इसमें आपको ये कितने का है, 250 मार्क्स का है। तो एक तरह से देखा जाए तो यह आपको एक सामान्य पेपर के रूप में नजर आता है, यह एक सामान्य पेपर के रूप में आपको यहां पर नजर आएगा, लेकिन यहीं पर भ्रम हो जाता है। दरअसल यह जो 250 नंबर है जिसमें आपको क्या करना है, दो निबंध लिखना है। कितना निबंध लिखना है, दो निबंध लिखना है। और ये दो निबंध लिखने हैं, ये कितने में से, आठ निबंध में से दो निबंध आपको लिखना है। और दोनों जो निबंध हैं वह कितने मार्क्स के होंगे, 125-25 नंबर के। और 125-25 नंबर में आपको कितने शब्द खर्च करने हैं, यहां पर 1000 से लेकर 1200 शब्द खर्च करने हैं। सेम यहां पर भी 1000 से लेकर आपको 1200 शब्द यहां पर खर्च करना है। अब देखिए, जैसा कि हमने कहा कि आठ में से आपको सिर्फ और सिर्फ दो निबंध लिखने हैं। इसका मतलब है जो निबंध का पेपर होता है वह दो सेगमेंट में बंटकर आता है, सेगमेंट ए और सेगमेंट बी। और आपको यहां पर भी चार निबंध, यहां पर भी चार निबंध, इन चार में से किसी चार में से एक को और यहां पर भी चार में से किसी एक निबंध को आपको चुनना है। अब ध्यान दीजिएगा, क्या आपने कभी नोट किया, क्या ऑप्शनल में कभी आपको यह विकल्प मिलता है कि भैया इतने प्रश्न में से इतना कर दो? क्या जीएस में आपको कभी यह मिलता है कि इतने प्रश्न में से इतना कर दो? वहां तो जो दिया गया है वही पूरा लिखना है तो लिखना है तो लिखना है, छोड़ने का विकल्प नहीं है। फिर प्रश्न ये आएगा, UPSC ने यहां पर यह आखिर विकल्प आपको दिया क्यों? यह इसलिए दिया ताकि आप क्या कर सको, यहां पर अपनी रचनात्मकता दिखा सको। और रचनात्मकता दिखाने का मतलब है कि आप अपने हिसाब से विषय या फिर टॉपिक का चयन कर सको और टॉपिक को चयन करके उस पर इतना शानदार तरीके से आप अपनी पूरी बात को, क्रिएटिव बात को इतने क्रिएटिव तरीके से लिख सको कि आप यहां पर डिजर्व करो कि भैया हमें जो नंबर चाहिए वह 100 से 70 से लेकर 175। अगर आप सोचो 170 से लेकर 175 नंबर, अरे परसेंटेज देखो थोड़ा सा, आप परसेंटेज देखिए कितने परसेंट मार्क्स आप यहां पर लेकर आ रहे हैं। और जब इतना नंबर आप लेकर आ रहे हैं तो समझ जाइए यही जो नंबर है यही आपके सिलेक्शन और रैंक को डिसाइड करेगा। अर्थात आपका जो नाम है वह सिलेक्शन की सूची में है या नहीं, आपको रैंक कौन सी मिली है, यही आपका पेपर डिसाइड करने वाला। इसका मतलब यह है कि यह जो विषय है यह आपके लिए एक वरदान है, और वरदान इस रूप में है क्योंकि यहां पर कोई भाषाई डिस्क्रिमिनेशन नहीं देखने को मिलेगा, अर्थात भाषाई असमान व्यवहार आपको यहां पर देखने को नहीं मिलेगा। आप किसी भी माध्यम के हैं, आप हिंदी माध्यम से हैं, आप इंग्लिश माध्यम से हैं, आप क्या कर सकते हैं, आप मैक्सिमम नंबर प्राप्त कर सकते हैं। बहुत से हिंदी मीडियम के स्टूडेंट एवरेज जो है अगर देखें तो 150 से लेकर 160 नंबर यहां पर प्राप्त करते हैं, और जब वह इतना नंबर प्राप्त करते हैं तो आप समझ लीजिए कि कितना आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। यह वही विषय है जहां पर आप अंग्रेजी मीडियम के स्टूडेंट को न सिर्फ पीछे छोड़ते हैं बल्कि आप उनसे अपनी रैंक छीन सकते हैं। इसका मतलब है कि यह जो नंबर है, आप समझ रहे हैं ना कि 250 में से आपको इतने नंबर मिलना यह आज की मतलब UPSC में संभव ही नहीं है। UPSC में जो आपका फाइनल सिलेक्शन होता है 40 से लेकर 45% नंबरों पर हो जाता है, यहां पर आपको 70-70% नंबर आप लेकर आ रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसके लिए कोई आपको मोटी-मोटी किताबें नहीं पढ़नी, अलग से कोई सेगमेंट आपको कवर नहीं करना, आपको अलग से कोई सिलेबस को कवर नहीं करना। इसका मतलब है कि जो निबंध है इसके लिए आपको अलग से कुछ पढ़ना नहीं है, अलग से कुछ पढ़ना नहीं। जैसे हम कहते हैं कि आप इतिहास में अच्छा कर रहे हैं तो आपको ज्योग्राफी में अच्छा करना होगा, तो ज्योग्राफी में आप अच्छा कैसे करेंगे जब आप ज्योग्राफी पढ़ेंगे। आप इकोनॉमी में अच्छा कैसे करेंगे जब आप इकोनॉमी अच्छा करेंगे। यहां कुछ नहीं पढ़ना, आपने अभी तक जो आपने अपने जीएस में पढ़ा है, अर्थात यह क्या है, आपने जो भी अपने सामान्य अध्ययन में पढ़ा और सामान्य अध्ययन के साथ साथ अगर आपकी आंखें खुली हैं, दिमाग खुला है, आंख और दिमाग खुले होने का मतलब क्या है कि आप यहां पर सिर्फ जीवित नहीं हो, बल्कि यह देख रहे हो कि समाज में क्या घटित हो रहा है। जो आप पढ़ रहे हो वह आपकी गहराई तक, किसी भी विषय का हो, चाहे इतिहास पढ़ते हो तो आप किसी राजा, किसी डायनेस्टी के विषय में पढ़ते हो, किसी समय काल के विषय में पढ़ते हो तो आप देखते हो अच्छा इन्होंने क्या निर्णय लिया, उसका क्या प्रभाव पड़ा, क्या आर्थिक प्रभाव पड़ा, क्या सामाजिक प्रभाव पड़ा, क्या राजनीतिक प्रभाव पड़ा। तो आप जब उस पर विचार करने लगते हो, यही विचार आपका निबंध है। इसका मतलब है कि आपको एक ऐसा सेगमेंट मिल रहा है जिसके लिए एक्स्ट्रा कुछ भी एक रत्ती भर नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको प्रैक्टिस करना है और प्रैक्टिस करके आप यहां पर सबसे मैक्सिमम नंबर प्राप्त कर सकते हो। एक चीज और ध्यान देना, मैंने यहां पर कहा कि यह इसके लिए आपको कुछ अलग से नहीं पढ़ना है, है ना, लेकिन आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। और जब आप निबंध अच्छा लिखने का प्रयास करते हो तो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा कि आपका जो सामान्य अध्ययन है ना, यह भी अच्छा हो जाता है और आपका जो ऑप्शनल है यह भी अच्छा हो जाता है और आपका जो इंटरव्यू है अर्थात आपका जो साक्षात्कार है यह भी अच्छा होता है। अब प्रश्न आएगा कि सामान्य अध्ययन जो है और साक्षात्कार कैसे अच्छा होगा। निबंध में हम क्या करते हैं, आपने बचपन से निबंध लिखा हुआ है और जब निबंध आप लिखते हैं तो उस निबंध में आप क्या डालते हैं कि भैया डायमेंशन, आप किसी चीज को इतने डायनामिक तरीके से, इतने व्याख्यात्मक तरीके से, इतने रोचक तरीके से, इतने शानदार तरीके से आप उसमें चीजों को डालते हैं कि व्यक्ति एक बार पढ़ना चालू करता है, अंत तक पढ़ ले जाता है। यही आपके निबंध की खासियत है। तो निबंध लिखते समय आप शब्दों का चयन करते हैं, निबंध लिखते समय आप अच्छे कोटेशन का प्रयोग करते हैं, आप निबंध लिखते समय स्टोरी कैसे बनाई जाती है वह सीखते हैं, और निबंध लिखते समय आप अपनी भाषा में कैसे प्रवाह देना है यह सीखते हैं। इसी से तो आपका साक्षात्कार होता है। साक्षात्कार इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप क्या करते हैं कि अपनी बात को कितने सलीके से, कितने शानदार तरीके से, कितनी खूबसूरत तरीके से आप सामने वाले के रखते हैं। और जब आप अपनी बातों को अच्छे से तरीके रखते हैं, तार्किक तरीके, साक्षात्कार में क्या होगा, तार्किकता होगी, डायमेंशन होगा, विवेकशीलता होगी, सब निबंध में आपको यूज करना पड़ता है। अर्थात निबंध इसलिए रखा गया है, साक्षात्कार तुम बाद में दे लेना, पहले खुद उसके प्रैक्टिस यहां पर कर लो। तो अगर आपका निबंध अच्छा हो रहा है तो आप मानकर चलिएगा इंटरव्यू भी आप, आपने देखा होगा कि जिन जो बोलने में थोड़ा सा क्या होते हैं, कंफर्ट महसूस करते हैं, उनका जो है कि साक्षात्कार अच्छा होता है। और साक्षात्कार उन्हीं का अच्छा होता है जो किसी भी चीज पर तार्किक, विचारशील तरीके से, विवेकशील तरीके से, बहुत ही अच्छे से, है ना, संक्षेप में, सौम्य तरीके से अपनी बात को रख पाते हैं। तो यहां पर भी आपको बात रखना है और जब आप बात अच्छी तरीके से कर लेते हैं, लिख लेते हैं, तो यही चीज आपके सामान्य अध्ययन में कितने भी कठिन टॉपिक हो, आप अपने जीवन से जोड़ने लग जाते हैं। इंटर यह जो निबंध है यह बताता है कि किसी चीज को आप कैसे जोड़िए, कैसे अपने जीवन से, आसपास की घटनाओं से। मैं आगे चलकर जब आपको बताऊंगा, यहां पर यह जो प्रस्तावना है कि मैं बताऊंगा कि प्रस्तावना जब लिखते हैं तो कैसे स्टोरियां बनाई जाती हैं। जो आज न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, जो मैगजीन पढ़ रहे हो, जो भी आप कुछ पढ़ रहे हो, उसमें से कैसे स्टोरी निकाल लो, कैसी स्टोरी बना लो, सब मैं बताऊंगा। तो जब ये मैं बताऊंगा तो आपको पता चल जाएगा कि कठिन से कठिन चीज को कैसे हम सामान्य अध्ययन और ऑप्शनल में भी आसान बना सकते हैं। अर्थात यह जो पूरा सेगमेंट है यह क्या करता है, आपको बहुत ही आसान तरीके से अपने कंटेंट को प्रस्तुत करने का एक माध्यम बनता है। यह एक ऐसा विषय है जहां पर आपकी रचनात्मकता एकदम का परीक्षण होता है। तो UPSC में जैसे आप क्यों कहते हो, आप कहते हो ना कि मैं UPSC डिजर्व करता हूं, किस आधार पर कहते हो? सिर्फ मेहनत के आधार पर? तो मेहनत तो आपसे ज्यादा बहुत से लोग कर रहे हैं। आप समझियो, आज से आपने मेहनत चालू किया और आप डेली बारह बारह घंटे पढ़ रहे हो, कोई चार साल पहले से सिर्फ दस दस घंटा आज भी पढ़ रहा है, तो आप उससे मेहनती ज्यादा कैसे हो गए? ओवरऑल उसने आपसे क्या किया, मेहनत ज्यादा किया, लेकिन फिर भी आप कहते हो मेरे अंदर रचनात्मकता है, मेरे अंदर एटीट्यूड है, मेरे अंदर एप्टीट्यूड है, मैं दिखा सकता हूं कि मैं ही अधिकारी बनूंगा। क्या है आपके पास? तो आपके पास क्या है? रचनात्मकता। यह रचनात्मकता क्या आपके विचारों में होगी कि मेरी डिसीजन मेकिंग अच्छी है, मेरी कहने का तरीका अच्छा है, मैं समाज को अच्छे से देखता हूं, मैं अपने चारों ओर हो रहे बदलावों को अच्छे से देखता हूं और मैं उन प्रॉब्लम्स और चुनौतियों को देखता हूं जो हमारे समाज में, और मैं उसका क्या करूंगा, समाधान दूंगा। तो समाधान कैसे दोगे? रचनात्मकता क्या, यह आपके व्यक्तित्व का परीक्षण करता है कि आप बताओ रचनात्मक तरीके से कि कैसा है आपका व्यक्तित्व। और व्यक्तित्व का परीक्षण करने के लिए बड़ा लेख चाहिए। ध्यान देना, आपके पास जो जीएस के पेपर हैं, ऑप्शनल के पेपर हैं, उसमें क्या लिख दोगे आप? आपकी पर्सनालिटी उतनी अच्छे से नहीं झलक पाती। यहां पर पता चलता है अच्छा आप कितने संवेदनशील हो, कितने विवेकशील हो, कितने तार्किक हो, कितने आप चुनौतियों को अच्छे से समझ रहे हो, उनका आपके पास कितना अच्छा समाधान है। क्योंकि यहां पर खुलकर लिखना है आपको, यहां पर डेढ़ सौ दो सौ शब्दों में बंधना नहीं है। यहां पर आपको टू दी जो वहां पर लिखा गया है उसका सिर्फ उत्तर नहीं देना है, यहां पर आपको उत्तर के साथ साथ, और उत्तर भी ऐसे देना है कि एक उसमें प्रवाह हो। ये उत्तर नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कह लो कि आप ये भी तो बड़ा सा उत्तर है, तो ये पहली बात तो बड़ा सा उत्तर नहीं है। इसमें आपको जो बात कहना है उसमें आपको अपना स्टैंड देना दिखाना है, अपना अप्रोच दिखाना है। आप यह बता सकते हो कि देखो एक जिला अधिकारी के अंदर जो सोच होनी चाहिए वह मेरे पास है। तो यहां पर आपकी रचनात्मकता एग्जामिनर के सामने निकल कर आती है। और जब रचनात्मकता निकल कर आ रही है और अगर आपके अंदर सही में है रचनात्मकता तो दिखा दीजिए, आपको वह हमेशा बेहतर नंबर ही देगा, अच्छे नंबर देगा, इतने अच्छे नंबर देगा कि आप खुश हो जाओगे। और ध्यान देना, अगर आपने यहां पर अच्छा स्कोर कर लिया ना, इंटरव्यू का दबाव मत लेना। क्यों दबाव मत लेना? क्योंकि इंटरव्यू में औसतन नंबर भी मिलेंगे ना, तो यह जो नंबर आपको यहां पर जो आपने क्रिएटिविटी दिखाई है, अपने आप देखना इंटरव्यू में भी काम आएगी और आपके ऊपर बिल्कुल भी दबाव नहीं होगा। इसलिए अगर आपने निबंध अच्छा लिख लिया तो समझ लेना कि इंटरव्यू में आप जाओगे, मुस्कुरा के आइएगा, अच्छे से बातचीत करके आइएगा, किसी भी चीज का तनाव आपको लेने की जरूरत नहीं है। तो क्या हमको क्या लगा, क्या ये UPSC के सीएससी में हमारे फाइनल सिलेक्शन के लिए इंपॉर्टेंट है क्या? तो आप कहिएगा सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। अगर मैं आपको बोलूं कि भैया आपको सिलेक्शन के लिए किस पर सबसे ज्यादा ध्यान देना चाहिए, मैं फिर से कह रहा हूं ऑप्शनल निबंध, ऑप्शनल निबंध। इस निबंध के बाद फिर आएगा नंबर किसका, एथिक्स का। तो अभी जो है वो क्या है आपके लिए सर्वश्रेष्ठ है, सबसे इंपॉर्टेंट है। क्या ये बात हमारी क्लियर हो गई? क्या हम लोगों ने अपने इस सेगमेंट को समझ लिया कि भाई ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि नहीं? ठीक है, क्या मैं इसको ग्रीन कर दूं? कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। कर दूं इसको मैं क्लियर। दूसरे पॉइंट पे आ जाते हैं कि सर आप बताओ सिलेबस क्या है। और मैं जो सिलेबस आपको दिखाने जा रहा हूं ना, आप माथा पकड़ लोगे। यही है UPSC, यही खेल करती है। आइए चलिए मैं आपको सिलेबस पर लेकर चलता हूं। ठीक है, क्या लिखा हुआ सिलेबस पे वो भी देख लीजिए, एक सेकंड दीजिएगा। ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, ठीक है, एक सेकंड दीजिएगा बस, है ना, एक पेज आ रहा है। ये देखिए, ये छोटा सा सिलेबस लिखा हुआ है, दो लाइन का सिलेबस है। क्या लिखा हुआ है? उम्मीदवार को एक विनिर्दिष्ट विषय पर निबंध लिखना होगा। जैसे बचपन में हम लोगों को क्या मिलता था, कोई टॉपिक मिल जाता था कि भैया पोस्टमैन है, है ना, लिख दीजिए, गाय पर लिख दीजिए, है ना, प्रिंसिपल पर लिख दीजिए, आप प्रधानमंत्री बनेंगे ऐसा कुछ लिख दीजिए। ठीक इसी तरह से यहां पर आपको एक टॉपिक दिया जाएगा, है ना। अब एक ध्यान देना, ये विनिर्दिष्ट एक, तो आपको मैंने कहा दो निबंध लिखने हैं, अर्थात एक खंड में से एक निबंध, आठ निबंध होंगे, उसमें से एक आपको टॉपिक चुनना है। तो उम्मीदवार को एक विनिर्दिष्ट विषय पर, तो एक की जगह आप कह सकते हो, अगर आपको कंफ्यूज कर रहा, एक क्यों लिखा है, क्योंकि प्रत्येक एक यूनिट से एक, तो यहां पर आपको क्या करना है, दो आपको निबंध मिलेंगे, विषय पर निबंध लिखना होगा, जो दिया गया है उसी पर लिखना होगा।
ठीक है, विषयों के विकल्प दिए जाएंगे। आपसे आशा की जाती है कि आप अपने विचारों को निबंध के विषय के निकट रखते हुए क्रमबद्ध तथा संक्षेप में लिखें। प्रभावशाली एवं सटीक अभिव्यक्तियों के लिए आज श्रेय दिया जाएगा। यहां पर श्रेय का अर्थ है कि आपको अंक दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि आपको कुछ भी नहीं पढ़ना। यहां पर क्या लिखा है, क्या इतिहास से निबंध पूछेगा? क्या यहां पर लिखा है क्या कि जो है कि भूगोल से पूछेगा? क्या यहां से लिखा है क्या कि समाज से पूछेगा, तकनीकी से क्षेत्र पूछेगा, है ना, आर्थिक क्षेत्र से पूछेगा? कुछ नहीं लिखा है। इसने तो सिर्फ यह कहा है कि आपको दो निबंध दिए जाएंगे। अब उन निबंधों पर आपको क्या कि आपसे आशा की जाएगी, आपसे उम्मीद की जाएगी अपने विचारों को ध्यान देना। मैंने अभी यही बोला कि यहां पर आपकी रचनात्मकता का परीक्षण होना है, तो यहां पर आपको अपने विचारों को निबंध के विषय के निकट रखते हुए, इसका मतलब है कि आपको यह पता होना चाहिए कि विचार और निबंध में क्या संबंध है। अगर आप निबंध को समझते हैं तो इसका मतलब यह है कि निबंध में हम विचार देते हैं। जैसे हम बचपन में क्या करते थे, गाय पर निबंध लिखते थे, तो गाय सबके लिए एक जैसी थी, लेकिन हमारी निबंध में गाय अलग निकल कर आती थी। हमारी गाय का कुछ नाम होता था, उस गाय का संबंध सबका अलग अलग होता था। किसी की गाय लात मार देती थी, किसी की गाय खूब ढेर सारा दूध देती थी, किसी की गाय सिर्फ माता जी को दूध देती थी, किसी की गाय सबके लिए उपलब्ध थी। ये जो गाय का मिठास है, दूध का मिठास है, वह भले ही एक जैसा हो, लेकिन उसका गाढ़ापन सबका अलग अलग होता था। सबकी घास गाय जब सबकी गाय जो है घास जरूर खाती थी, लेकिन किसी की गाय अलग तरीके से खाती थी। कोई कहता था कि मेरी मम्मी घास खिलाती हैं, कोई कहता मेरे पापा खिलाते हैं, कोई कहता था मैं खुद लेकर जाता हूं। इसका मतलब क्या है, आप यहां पर गाय के विषय में, अपनी गाय के विषय में अपने विचार दे रहे हैं। ठीक इसी तरह से अब जो आपको यहां पर टॉपिक मिलेगा वहां पर भी आपको अपना विचार देना है। और विचार कैसे देना है, रचनात्मक तरीके से कि भैया आपकी गाय सबसे बेहतर गाय निकल सके, यही आपको बता देना है। तो अगर अपनी गाय को आप सबसे बेहतर गाय बना ले गए, और विचारों में क्या है कि विचार का मतलब क्या है कि बचपन में हम, हम क्या करते थे, उसको घास खिलाते थे, उसके चार पैर होते थे, एक पूंछ होता था, है ना, कुछ ऐसा सा, उसका एक कलर होता था। यहां पर हमें जो टॉपिक मिलेगा वो गाय तो नहीं है, लेकिन जो भी टॉपिक है उसको हम अपने विचारों से, और हमारे विचार कितने तार्किक हैं, कितने विवेकशील हैं, कितने डायनामिक हैं, अगर उसको आप निबंध के फॉर्म में, तो निबंध का फॉर्म क्या होगा वो मैं आगे आपको बताने वाला हूं, समझ रहे हैं जो लोग स्टार्टिंग से जुड़े। तो निबंध के विषय के निकट रखते हुए ध्यान देना, यहां पर कहा कि भैया विचार आपको देने हैं, लेकिन विचार ही नहीं हो कि आप कभी इस टॉपिक पर बात करो, कभी इस टॉपिक पर, कभी आपने गाय को चारा खिला दिया, फिर आपने कहा कि मेरी गाय एक दिन खो गई थी, फिर अगले दिन क्या हुआ, आपने कहा मेरी गाय बार बार बीमार पड़ जाती है, उसका कोई क्रमबद्ध नहीं। गाय जो होगी ना एक तरफ से करेगी, तो उसकी जो दिनचर्या है, आप उसको एक तरफ से बताएंगे कि गाय कैसे आई, गाय जो आई उसका आपने पालन पोषण कैसे किया, कैसे कैसे गाय बड़ी हुई, कैसे कैसे आपका संबंध जुड़ा, कैसे कैसे गाय बड़ी होती गई तो आपको दूध ज्यादा देती गई, उससे लगाव कैसे हुआ, कैसे वो आपके साथ बैठने लगी, कैसे वह कोई भी समय आता है तो तभी कोई ऐसा समय आता है कि उसको अच्छे से घास ना मिले तो कब वो बीमार पड़ जाती, बीमार पड़ जाती है तब आप क्या करते हैं, और जब आप कुछ करते हैं तो उसके बाद क्या होता है। तो इसका मतलब है कि एक तरफ से क्रमबद्ध तरीके से हमें चीजें लिखनी है। जैसे मैं आपसे पूछूं कि आप अपने विषय में बताइए, तो आप अपने विषय में क्या बताएंगे कि मेरा नाम एक्स वाई जेड जो कुछ भी है नाम है। फिर आप कहेंगे कि मेरे दादाजी का नाम ये था, अच्छा फिर कहेंगे अच्छा हमारे जो नाना जी थे ना वो वहां के थे, अच्छा मेरे जो चाचा जी आज वहां पर रहते। ये बात क्या हो गई अब जो है कि सही से नहीं होगी। तो आपको क्या करना है, विचार रखने। तो आप अपने विषय में बताएंगे, सबसे पहले अपने विषय में, फिर पिताजी के विषय में, फिर दादाजी के विषय में कुछ जरूरी बातें हों तो फिर अपने विषय में बताते हुए आप सबसे पहले बताएंगे कि आपकी स्कूलिंग कैसे हुई, आप कैसे जो है कि बड़े हुए, आपने क्या क्या ड्रीम देखा, यहां तक कैसे पहुंचे, ये अच्छी बात होगी। ठीक इसी तरह से यहां पर भी जो कुछ आपको लिखना है वह क्या निबंध के विषय के निकट रखते हुए, अर्थात इधर से उधर नहीं करना है, भाग दौड़ नहीं करना है। ये नहीं कि आपको से पूछा गया कि अपने विषय में बताइए, फिर आपने कहा कि साहब मैं क्षत्रिय वंश का हूं, और फिर कहे साहब बाद में बताऊंगा, पहले महाराणा प्रताप जी के विषय में बताता हूं कि कैसे उन्होंने अपनी जर्नी चालू की, और आपको पता चला कि आपने पूरा महाराणा प्रताप जी के विषय में ही बताया, अपने विषय में तो बताना भूल ही गए, और आपने लास्ट में बोल दिया कि जैसे महाराणा प्रताप जी का शौर्य था ऐसे मेरा शौर्य ही बात ठीक नहीं होगी। आपको क्या करना होगा, जो पूछा गया है जो उसी का सटीक आंसर देना है, और एक तरफ से देना है, खूबसूरत तरीके से देना है। और ध्यान दीजिएगा कि आप जो बता रहे हैं उसको, वह उसमें आपको एग्जामिनर का इंटरेस्ट बनाकर रखना है। अर्थात आपको कुछ बीच में ऐसे पंचेस मारते चलने हैं, ऐसी कुछ चीजें आपको छोड़ती चलनी है जिससे एग्जामिनर को लगे अरे ये बात तो बड़े सही डायरेक्शन में कर रहा है, लग रहा है कि इसके पास कंटेंट है। और अगर आपने उसको जोड़े रखा और अंत तक लेकर गए तो कहेगा नंबर बताओ कितना, तो बस आप उस पर एक अच्छी सी मुस्कुराहट अपने आप उसके दिमाग में एक इमेज बना चुके हैं कि देखो हमको जो आपने टॉपिक दिया था उसी टॉपिक पर लिखा, हमने उस टॉपिक को बोरिंग नहीं होने दिया, हमने उस टॉपिक से बिखराव नहीं आने दिया, हमने कहीं पर फ्लो नहीं टूटने दिया, कहीं पर हमारे विचार जो है कि उलझे हुए नजर नहीं आए, हम हर जगह सुलझे हुए। और देखो हमने इस टॉपिक पर इतनी चुनौतियां बताई, उसका समाधान बताया, भविष्य में हमें क्या करना है निष्कर्ष में देख लो, बात खत्म हो जाती है। यही एक अधिकारी को चाहिए था, हमने बता दिया। और अगर ये कर ले गए बस यही खेल है निबंध का। तो हमने क्या कहा कि आपको अपने विचारों को निबंध के निकट रखते हुए क्रमबद्ध वन टू वन, जैसे मैंने कहा आप अपने विषय में बताएंगे तो सबसे पहले अपने विषय में ही बताइए। जैसे क्रमबद्ध का मतलब क्या हुआ, अच्छा एक सेकंड, अभी देखो मैं पीछे नहीं जाऊंगा, नहीं तो पीछे फिर मैंने अभी आपसे क्या कहा, मैं आ, सबसे पहले मैंने आपको स्क्रीन क्यों दिखाया कि भैया मैं सबसे पहले UPSC में निबंध के इंपॉर्टेंस की बात करूंगा, फिर सिलेबस की बात करूंगा, फिर मैं बताऊंगा निबंध किस कहां कहां से पूछे जाते रहे, फिर मैं बताऊंगा कि अच्छे निबंध में क्या होना चाहिए, आपको अच्छे निबंध में क्या करना चाहिए, फिर मैं आपको निबंध लिखने की प्रक्रिया शुरू करूंगा। अगर मैं अभी पहले कि चलो भैया आज निबंध लिख लेते हैं, कल मैं बताऊंगा इंपॉर्टेंस क्या है, क्या मैं ऐसी बात करता तो हो सकता है आप में से कुछ लोग रुकते, बाकी लोग भाग जाते। तो इसका मतलब है कि जो आप कर सकते हैं, जो आपको बताना है, उसको आप कितना इंटरेस्टिंग बता सकते हैं, कितना इसको उसको जो है कि लोगों को जोड़ सकते हैं, जो आपके सामने बैठा हुआ है कैसे उसको एहसास कराएं, अरे रुको तो सही, अभी तुमने ये पॉइंट पढ़ा है, आगे देखो क्या क्या आने वाला है, और फिर से अगले पैराग्राफ पर उसको शिफ्ट कर ले गए और आपने वहां पर भी उसकी जिज्ञासा को बनाए रखा कि बात इतनी नहीं है बाबू साहब, आगे बढ़ो। और आगे बढ़ा, उसको मजा आ गया, अरे कहा क्या डायमेंशन दे रहा है, कितने अलग अलग तरीके से सोच रहा है, उस आप उसमें भी बोल दो अभी कहां, अभी तो बात शुरू हुई है। और जब उसको लग जाए कि बात शुरू हुई है, वह आपकी बातों को पकड़ता हुआ निष्कर्ष तक पहुंच जाए। अर्थात निबंध की सबसे बड़ी खूबसूरती है उसका फ्लो, उसमें दी गई गहराई, उसमें दी गया, दिया गया डायमेंशन। ये कैसे आएगा? जब आप निबंध को क्रमबद्ध तरीके से लिखेंगे। जब भी आप क्रमबद्धता को छोड़ेंगे, सीक्वेंस को छोड़ेंगे, उसको सिस्टम के, जो भी सिस्टम है उस सिस्टम को तोड़ेंगे, तो सिस्टम तोड़ने वाले फिर कहां चले जाते हैं आपको पता है। तो क्रमबद्ध तरीके से। फिर अगला है संक्षेप। संक्षेप का मतलब है कि भैया आपको दो निबंध लिखने हैं और निबंध में आपको फालतू की बात नहीं लिख करनी। यह नहीं कि आपको मान लो आपसे प्रश्न पूछा गया कि आत्मा क्या है, क्या आप इसको, आत्मा क्या है, क्या आत्मा और जीवन में कोई संबंध है। अब आपको लगा आत्मा, और आपने क्या किया, आत्मा को इतना समझाने लगे कि पढ़ने वाले की आत्मा ही निकल गई। अर्थात आपको आत्मा के विषय में इतना पता है, आपने इतनी हॉरर मूवी देखी है, इतने जो है कि कहानियां सुनी है कि आप आत्मा को पढ़ समझाते समझाते आपने एग्जामिनर की आत्मा को निकाल लिया। तो अब बताइए क्या वो संक्षिप्त रहा? तो आपको हमेशा क्या करना है, जो भी आप कह रहे हैं एक संक्षेप में आपको बात कहना है, और कैसे कहना है, प्रभावशाली तरीके से, है ना। और प्रभावशाली तरीका क्या होगा, यह होगा कि आप जो कह रहे हैं उसके लिए आप शब्दों का चयन कैसे करते हैं, आप उसमें प्रवाह कैसे लाते हैं, उसमें आप डायमेंशन कैसे लाते हैं। तो आपको प्रभावशाली, सटीक का मतलब है कि जो पूछा गया है उसी पर लिखिए। और यहां पर क्या किया गया कि अगर आप ऐसा कर दिया, कर ले जाते हैं तो आपको बेहतर अंक मिलेंगे। तो हमें सिलेबस से यह पता चला कि भाई सिलेबस तो कुछ है ही नहीं, और जब सिलेबस कुछ नहीं है तो प्रश्न आएगा फिर निबंध ये पूछा कहां से जाता है। तो चलिए मैं आपको निबंध बताता हूं कहां कहां से निबंध पूछा जाता है। निबंधों के हमने कुछ प्रकार बनाए हैं, इसके अलावा भी और भी प्रकार हैं। मैंने आपको निबंध इसलिए यहां पर मैं दिखा रहा हूं ताकि जो बात मैं कहूं वो थोड़ा सा प्रमाणिक हो सके, क्योंकि हमें इस निबंध की पूरी जर्नी में यही तो प्रयास करना है कि भाई हम समझें कि निबंध है क्या, कैसे आता है। तो देखिए अब आ जाते हैं निबंध के हम प्रकार, और निबंध के प्रकार सिलेबस का ही हिस्सा है। ध्यान दीजिएगा कि भैया सिलेबस तो हमें पता चला कुछ भी नहीं है, फिर निबंध आते कैसे, हम कैसे पता लगाएं। तो निबंधों को हमने कुछ कैटेगराइज किया है। आ, एक सेकंड दीजिए, हाँ ठीक है। तो अमूर्त विषय, अमूर्त विषय का मतलब जैसे होता है फिलोसफिकल, है ना, जो दिख नहीं रहा है, है ना, जो फिलोसफी टाइप का होता है, उसमें देखिए अच्छा बुरा स्वयं में कुछ नहीं है, हमारे विचार ही हमें अच्छा बुरा बनाते हैं। 2003 का निबंध अमूर्त विषय। तो अमूर्त विषयों से आप देखेंगे हर साल एक ना एक ऐसे आएगा ही आएगा, और आपको डर लग रहा होगा अमूर्त विषय देखकर, अरे इससे आपको प्यार होने वाला है, इससे लगाव होने वाला है। ये कब तक हमसे दूर है? जब तक हम इसकी अमूर्तता को समझ नहीं जाते। जिस दिन हम लोग, अच्छा यहां पर ध्यान दीजिएगा, बहुत से लोग कहेंगे कि ये निबंध वह लोग लिखेंगे जिनका फिलोसफी बहुत अच्छा है। ना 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 ना, यह सामान्य निबंध सामान्य लोगों के लिए है, सामान्य बात कहनी है, यहां पर कोई दार्शनिक बात नहीं करनी आपको, यहां पर अरस्तु की बात नहीं करनी, हीगल की बात नहीं करनी, कांट की बात नहीं करनी, आपको एक सिंपल बात करनी है। लेकिन उस सिंपल बात को करने के लिए यहां पर आपसे क्या कीजिए किया गया कि आप किसी अमूर्त चीज पर कितने तार्किक तरीके से, कितने विवेकशील तरीके से, कितने डायनेमिक तरीके से, आगे मैं बताऊंगा कि कैसे डायमेंशन निकाला जाता है, कैसे इसको आप तोड़ेंगे, कैसे इसको डिकोड करेंगे और कैसे इसको शानदार लिखेंगे। तो पहला जो निबंध का प्रकार आता है, जो आपको हो सकता है कुछ लोगों को डराता हो, मेरे हिसाब से सबसे आसान सेगमेंट है, मेरे हिसाब से सबसे आसान है, आप देखिएगा आसान बनने वाला है। तो पहला सेगमेंट जहां से आपका निबंध पूछा जाता है, अमूर्त विषयों पर आधारित निबंध। तो मैंने कुछ निबंध है जो लास्ट ईयर पूछे गए हैं उनको यहां पर रख दिया है। तो जैसे स्वतंत्र विचारण को बचपन से ही प्रोत्साहन दिया जाना चाहिए, भूगोल यथावत बना रहता है, इतिहास के लिए आवश्यक नहीं है, काश यौवन जानता, काश बुढ़ापा सक्षम होता, मूल्यों से वंचित शिक्षा जैसी अभी उपयोगी है, व्यक्ति को अधिक चतुर शैतान बनाने लगती है। ये आप देख लीजिए। अगला है राजनीतिक और प्रशासनिक विषयों से जुड़े निबंध आपसे पूछे जाते रहे हैं। देख लीजिए, जैसे उदारीकरण के दौर में मीडिया और लोकतंत्र पर उसका प्रभाव, हो सकता है आपको यह ज्यादा अच्छा लगे, लेकिन नंबर यहां पर आपको बहुत अच्छा मिल सकता है। अच्छा, मैं आगे भी बताऊंगा कि आपको निबंध का चयन कैसे करना है। अभी धीरे धीरे, अभी तो बात शुरू हुई है, तो बात जब शुरू हुई है तो आगे जाके खत्म होगी, अभी बने रहिए, है ना। तो हमने कहा आप देखिएगा कि आपको कौन सा अच्छा लग रहा है निबंध।
किस कैटेगरी का आप निबंध को चुनेंगे, क्योंकि लिखना आपको दो ही है। तो मैं आगे बताऊंगा कि कैसे चुनना चाहिए। ये नहीं कि अच्छा ये बहुत ज्यादा सुना सुना सा लग रहा है, और इस जो सुना सुना सा लग रहा है सबको सुना सुना सा लग रहा है, जो डर आ रहा है वो सबको डरा रहा है। आपको क्या करना है आगे बताऊंगा। तो राजनीतिक और प्रशासनिक विषयों पर निबंध होते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपसे प्रश्न पूछे, निबंध पूछे गए। फिर जो निबंध के अगली कैटेगरी है जहां से निबंध बनते हैं वह इकोनॉमिक सेगमेंट से आर्थिक विषयों पर। क्या हमारे परंपरागत हस्तशिल्पों की नियति में मंथर मृत्यु लिखी है? मंथर मतलब धीरे धीरे मरना लिखा हुआ। क्या आलोचना के विकास के लिए लोक निजी साझेदारी अर्थात पीपीपी का मॉडल भारत के संदर्भ में वरदान से अधिक साफ है और चित्तपूर्ण है? आपको इस पर लिखना है। तो ये आपके आर्थिक क्षेत्र से पूछे गए कुछ निबंध हैं, कुछ उनके ईयर हैं। मैं आपको बस इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको पता चल जाए। बहुत से लोगों ने आज से पहले निबंध का पेपर देखा ही नहीं होगा, उनको पता ही नहीं है कि कहां कहां से निबंध पूछा जाता है। फिर अगला, पारिस्थितिकी और इन्वायरमेंट वाले क्षेत्र से निबंध जो पूछे जाते रहे हैं। क्या देश के जनजातीय क्षेत्रों में सभी नूतन खननों पर अधिस्थकन लागू किया जाना अर्थात रोक लगाई जानी चाहिए? आधारित आर्थिक विकास के लिए पारिस्थितिकी एवं पर्यावरण का परीक्षण आवश्यक अत्यावश्यक है। तो ये आपके यहां से भी निबंध पूछे जाते रहे हैं। आपको जहां से अच्छा लगता है वहां से लिखिएगा, लेकिन अभी समझिए। अंतर्राष्ट्रीय और वैश्विक विषयों पर आपसे आईआर से जुड़े निबंध पूछे जाते रहे। एक आदर्श विश्व व्यवस्था की मेरी कल्पना क्या होगी, है ना, जैसे नौ साम्राज्यवाद के मुखौटे क्या है, है ना, वैश्वीकरण बनाम राष्ट्रवाद, ये मुद्दा, तो ये आपसे यहां से भी निबंध पूछे जाते रहे। विज्ञान और तकनीकी से आपसे निबंध पूछे जाते रहे, आप उसको देख सकते हैं। विज्ञान और रहस्यवाद क्या वे संगत हैं? राष्ट्र के विकास व सुरक्षा के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी सर्वोपचार है, ये आपको इस पर निबंध लिखना है। ठीक इसी तरह से सामाजिक सांस्कृतिक मुद्दों से भी निबंध आपसे खूब पूछे जाते हैं। तो आपके पास आएंगे आठ, और ध्यान देना सब में से एक एक क्वेश्चन कम से कम होगा। बस आपको क्या करना है कि कुछ ऐसे सेगमेंट पर इतनी पकड़ मजबूत कर लेना है कि भैया यहां से निबंध आए तो छूट करना जाए, गर्दन पकड़ लेना है, और गर्दन ऐसे पकड़ना है जैसे चाहो वैसे निबंध बोले। और जब ऐसा कर ले गए, निबंध को अपनी तरह से बुलवा ले गए, उसको जो आप कहना चाहते थे उसके माध्यम से वह कहवा ले गए, समझ जाना आपकी जो जर्नी है वह शानदार होने वाली। तो सामाजिक और सांस्कृतिक विषयों पर आधारित वेश्यावृत्ति को कानूनी तौर पर वैध बनाया जाना चाहिए या नहीं, इस पर निबंध। क्या सर्वसाधारण के शिक्षण द्वारा समतावादी समाज संभव है, आपको बताना है। कि वो सत्य और अधिकार ही महिलाओं की मदद नहीं कर सकते, क्या क्या और चीजें हैं वो भी। साहित्यिक विषयों से जुड़े भी निबंध आपसे पूछे जाते हैं कि समाज के नवनिर्माण में साहित्य की भूमिका आप बताइए, साहित्य में लोक मंगल की भावना का औचित्यपूर्ण महत्व आपको बताना है। ठीक है, तो यहां पर अभी हमने क्या देखा, हमने ये देखा कि भैया निबंध कितने प्रकार के होते हैं और हमारा सिलेबस क्या है। तो क्या मैं अब इस पे भी टिक कर दूं? क्या हम सिलेबस को समझ पाए और यह समझ पाए कि किस तरह से निबंध आते हैं? एक बार फिर सब लोग बता दीजिए, एक बार सब लोग बता दीजिए, एक बार सब लोग बता दीजिए।
एक बार सब लोग बता दीजिए। ये जितने लोग मुंह बना के कमेंट कर रहे हैं प्लीज कमेंट रोक दीजिए, नहीं तो टीम ब्लॉक कर देगी। रिक्वेस्ट है, बहुत अच्छी क्लास है, बहुत एनर्जी लगती है, है ना। इस क्लास के लिए हमने डेढ़ घंटे की आपकी क्लास के लिए नौ घंटे कंटिन्यूस हमने खर्च किए हैं, और ये तब हमारे नौ घंटे हैं जब इससे पहले हम कई सौ घंटे निबंध की क्लास पे खर्च कर चुके हैं। समझ रहे हो ना? तो थोड़ा सा इंपॉर्टेंस को समझिए। क्या यहां तक बात हमारी समझ पाए? ठीक है, टीम मेंबर देखते रहें, है ना, जो लोग ना माने उनको ब्लॉक कर दीजिएगा। ठीक है, टीम मेंबर देखते रहिएगा। रिक्वेस्ट किया जा सकता है, चेतावनी दी जा सकती है। ठीक, चलिए, तो हमारे दो पॉइंट्स हमारे डिस्कस हो गए। अब है कि UPSC निबंध के माध्यम से वह क्या परीक्षण करना चाहता है। अगर आप इसको समझ गए तो समझ जाइएगा अपने आप जो है कि चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। जो वो आपके निबंध के माध्यम से आपके अंदर क्या देखना चाहता है, अगर आपको यह पता चल जाए तो आप उन्हीं चीजों को अपने अंदर डालेंगे कि नहीं लाएंगे, और वही चीजें जब ले आएंगे तो आपको क्या होगा, निबंध में अच्छा नंबर मिलेगा। और जब निबंध में आपको अच्छा नंबर मिल गया फिर काहे का डर, है ना, फिर तो ये आपका ही क्या है, पेपर है। ठीक है, चले तो निबंध में जो है कि UPSC आपके निबंध में क्या-क्या चेक करना चाहता है। अभी ध्यान देना, हम निबंध लिखना यहां पर है, यहां पर भी आएंगे, एक एक चीज बताऊंगा कि कैसे निबंध लिखना है, कैसे हमें कॉन्टेक्स्ट को निकालना है, कैसे कंसाइज करना है, कैसे उसको जो है कि सटीक और प्रभावशाली बनाना है, सब कुछ मैं बताऊंगा। ठीक है, अभी बस यहां पर आप समझ रहिए कि आखिर निबंध में UPSC आपका कौन सी पर्सनालिटी को चेक करना चाहता है। तो मैं यहां पर ले आ लेता हूं, यहां UPSC निबंध के माध्यम से, निबंध के माध्यम से ना क्या परीक्षण करना चाहता है, क्या वह चेक करना चाहता है ना, क्या परीक्षण करना चाहता है। इसको बॉक्स में एक बना देते हैं, और जब हमने बॉक्स में बना दिया तो सबसे पहले वह कोई भी जो टॉपिक हो उसके माध्यम से आपकी नॉलेज अर्थात ज्ञान को चेक करना चाहता है। सबसे पहले UPSC नॉलेज चेक करना चाहता है। अच्छा ध्यान देना, जब मैं यहां पर नॉलेज कह रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो आपकी किताब, सिर्फ किताब की नॉलेज ना, यहां पर जो नॉलेज है उसमें किताब तो है ही है, आपका पूरा जीएस का सिलेबस वो तो इसमें है ही है, लेकिन यहां पर ज्ञान में आपका जो अनुभव है वो भी क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपका जो अनुभव है, आपका जो नजरिया है, मान लो समाज को देखने का आपका नजरिया कि भैया आपने क्या पढ़ा, क्या देखा, अभी इतने बड़े हुए तो आपने किताबों से कितना ज्ञान प्राप्त किया, आपने अनुभव से कितना ज्ञान प्राप्त किया, आपने समाज को देखकर कितना ज्ञान प्राप्त किया। तो सबसे पहले वह क्या चेक करता है, आपका ज्ञान। इसका मतलब यह है कि जो पढ़ने लिखने वाले लोग हैं उनके लिए ये बहुत सटीक है। हाँ, तो यहां पर क्या करना, अब समझ में आ गया कि UPSC इतना बड़ा सिलेबस क्यों रखा है उसने। तो अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ते लिखते हैं, किताबी ज्ञान भी है आपके पास, आप अनुभव से भी सीखते हैं, और अनुभव से मतलब ये नहीं कि सिर्फ गलतियां बताना है कि आपने क्या किया और उससे क्या ना, कि आप पूरे समाज को देख रहे हैं, आपने देखा, अनुभव किया, किस कंडीशन में क्या हुआ, कैसे राजनीतिक परिवर्तन आए, कैसे सामाजिक परिवर्तन आए, किस तरह की आर्थिक चीजों के बदलने से समाज में बदलाव आता है, समाज में जो बदलाव आ रहा है उससे महिलाओं के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, मोबाइल आया, इस तकनीकी ने सबको कैसे प्रभावित किया, आपका क्या अनुभव रहा, आपका क्या ऑब्जर्वेशन रहा, ये सब चीज यहां पर चेक की जाती है। इसका मतलब है यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपके नॉलेज का परीक्षण होता है। फिर उसके बाद यह है कि आपका जो ज्ञान है उसको तो चेक किया ही जाएगा, लेकिन आप अपनी ज्ञान को कितने सरल और रुचिकर तरीके से, सरल और रुचिकर तरीके से प्रस्तुत कर पाते हैं, अर्थात सरल और रुचिकर तरीके से, है ना, यहां पर जो आपका ज्ञान है उस ज्ञान का प्रस्तुतिकरण चेक किया जाता है। तो जितना ही आप अपने ज्ञान को बहुत सिंपल तरीके से, आसान तरीके से, रुचिकर तरीके से प्रस्तुत कर पाएंगे, उतनी ही क्या होगा, आपको बेहतर नंबर मिलेगा। आप एक चीज समझिए, एक कल्पना कीजिए आप कि आपसे पूछा गया है किसी भी टॉपिक पर, जो मैंने आपको निबंध दिखाए, जितने भी निबंध आपने थे देखा, तो अब वो कोई जो निबंध है, जब आपके पास ज्ञान ज्यादा होगा तभी तो आप क्या कर पाएंगे, उसको बेहतर तरीके से निकल। और ज्ञान आपको किस लिए प्रेरित करता है? ज्ञानी व्यक्ति कौन होता है? जो बहुत बड़ी बड़ी बात को भी आसानी से कह ले जाए, वह दूसरे को समझा ले जाए। सबसे बड़ा ज्ञानी कौन है? जो सबसे मूर्ख आदमी को समझा ले जाए। तो आपका यहां पर ज्ञान कैसे कि आप अपनी नॉलेज को, अपने बुक की किताब को, सिलेबस की किताब को, अनुभव का जो पूरा सेगमेंट, अनुभव जो आपका रहा है, जो आपका समाज को देखने का नजरिया रहा है, उसको कितने सरल और रुचि के तरीके से, संबंधित निबंध को कितने डायनामिक तरीके से, उलझे हुए चीजों को कितने रोचक तरीके से आप प्रस्तुत कर पाते हैं। अगर आपके पास ज्ञान है, वह ज्ञान कहीं से भी मिला हो, अगर आप उस ज्ञान को सरल और रुचि के तरीके से प्रस्तुत कर पा रहे हैं, तो आपने दो कंडीशन क्या कर ली, UPSC की पूरी कर ली। अगला क्या है, कि भाई आपको जो टॉपिक दिया गया है आप उसकी कॉन्टेक्स्ट को, आप उसके कॉन्टेक्स्ट को, कॉन्टेक्स्ट का मतलब है विषय वस्तु या प्रसंग कहिए, प्रसंग को, आप कॉन्टेक्स्ट को कितनी अच्छे से समझ पाते हैं, कितने अच्छे से समझ पाते हैं। जैसे खासकर आप दार्शनिक वाला या कोई भी टॉपिक ले लो, समाज से रिलेटेड या दार्शनिक वाला जो मैंने आपको निबंध लिखा, तो जितने भी आपको निबंध दिए गए आप उसको कितने अच्छे से समझ पाते हो, अच्छे से समझ पाते हो और कितने डायनामिक तरीके से उसको समझ पाते हो, कितने डायनामिक। जैसे मैं आपको एक निबंध दूं कि भैया अभी सुप्रीम कोर्ट ने जो है कि होमोसेक्सुअल जो लोग हैं उनके लिए कोई जजमेंट दिया है और कहा है कि जो होमोसेक्सुअल लोगों के शादी से जुड़े जो नियम है उस पर कानून बनाने का अधिकार संसद को है और संसद को ऐसा करना चाहिए। अब यही चीज मैंने इसी पर कोई निबंध बनाकर दे दिया, तो अब प्रश्न ये आएगा कि आखिर आपके पास होमोसेक्सुअल से जो जुड़ी जो जानकारियां हैं वह कितनी है, आपका ज्ञान कितना है, आप उन लोगों की समस्याओं को, उनकी चुनौतियों को कितने तरीके से देखा है, आपका क्या अनुभव रहा है, आप समाज में उनके माध्यम से आ रहे बदलाव, उनके अधिकारों की मांग को आप कैसे देखते हो। तो आप अगर कॉन्टेक्स्ट को अच्छे से समझ पाएंगे तभी तो आप क्या करेंगे उसमें डायनामिक तरीके से। डायनामिक तरीका का मतलब क्या है कि भाई होमोसेक्सुअल का मुद्दा, इसका प्राचीन काल में क्या संबंध, मतलब कब से आया है, किस काल में क्या विकास हुआ, किन किन क्षेत्रों में यह विकसित हुआ और आज के समय में यह किन किन देशों में पहुंचा है, कहां पर यह अध-, कानूनी अधिकार रखता है, कहां पर यह संवैधानिक अधिकार प्राप्त कर चुका है, कहां पर इसको बैन किया गया है, कहां और कितनी तरह की चुनौतियों का ये सामना करते हैं, कहां पर किस तरह के लोग, कौन से ऐसे देश हैं जहां पर होमोसेक्सुअल लोग जाना चाहते हैं ताकि वह अपनी मान्यताओं को अपने हिसाब से जीवन को जी सके, और हमारे समाज में उनसे जुड़े हुए क्या-क्या धारणाएं हैं, क्या-क्या चुनौतियां हैं, कैसे अधिकार के जुड़े हुए मुद्दे हैं, हम किस ओर बढ़ सकते हैं, ये सब क्या होगा, डायनामिक तरीका। डायनामिक तरीका कैसे निकल कर आएगा, आपके नॉलेज से निकल कर आए। अर्थात आप किसी भी चीज पर कितने डायनामिक तरीके से सोच पाते हैं, UPSC इससे पूछना चाहता है। ये दरअसल इसके माध्यम से UPSC क्या कर रहा है, यह चेक करने का प्रयास कर रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप कुछ रट कर चले आए। तो जो लोग किताबों का कीड़ा बने रहते हैं, जो लोग कभी भी सिलेबस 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 और उसको रटने, समझने का नहीं, उसको अंदर उतारने का नहीं, सिर्फ रटने का प्रयास करना है, तो जो ऐसा कर रहे हैं है ना, उनके लिए पेपर क्या होगा, काफी निराशाजनक होगा। लेकिन जो वास्तव में समझते हैं, जो भी पढ़ते हैं उसको अपने जीवन से, अपने समाज से जोड़ते हैं, तो ये काफी शानदार उनके लिए पेपर होने वाला है। ठीक है, अगला है कि जो आपने टॉपिक को समझा कि भाई मेरा ये जो टॉपिक है मेरे हिसाब से ये है, जैसे गाय वाली बात, सबके लिए गाय एक ही थी, लेकिन गाय को सबने अपने अपने डायनामिक तरीके से बताया। अब प्रश्न ये है कि अगला कि ठीक है, सिर्फ हम किसी चीज को मान लो, हम कहें कि होमोसेक्सुअल का मुद्दा ले लो या क्रिप्टो करेंसी का मुद्दा ले लो, कोई भी मुद्दा ले लो, या फिर अभी जो रू इजराइल और फिलिस्तीन में विवाद चल रहा है, तो मध्य पूर्व का संकट, आपको यही निबंध मिल जाए। अब मध्य पूर्व के संकट को आप बहुत डायनामिक तरीके से देख सकते हो कि भैया उसका इतिहास क्या रहा है, उसका बैकग्राउंड क्या रहा है, कब क्या हुआ, यहूदियों के साथ क्या हुआ, फिलिस्तीनी समूह के साथ क्या हुआ, वर्तमान में मिडिल ईस्ट में कौन-कौन सी चुनौतियां हैं, उसमें यह चुनौती किस तरह से है, ये कैसे इंटरनेशनल रिलेशन को प्रभावित कर रही है, वगैरह वगैरह। जितना भी, सिर्फ ये सोचना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि अगला जो पॉइंट है, ये था तीसरा पॉइंट। चौथा ये है कि आपने जो कंटेंट चुना, जो टॉपिक लिखा है ना, आप उसको कितने, है ना, कितने रोचक तरीके से, कितने रोचक तरीके से, ठीक है, कितने प्रभावी तरीके से, कितने प्रभावी तरीके। प्रभावी का मतलब ये होता है, एक चीज होता है कह देना कि ठीक है भाई, जैसे मैं यही चीज आपको बता रहा हूं, अगर मैं इसको चाहूं तो मैं कह सकता हूं निबंध में ऐसा ऐसा होता है, निबंध में ये चार विशेषताएं होती हैं, आप चार विशेषता अगर ये एक कर लेंगे तो निबंध। अगर मैं ऐसे बोलूं तो आपको क्या लगेगा, अरे गुरुजी आप तो क्या कर रहे हो, जो लिखा हुआ है वही पढ़ रहे हो, इससे अच्छा हम खुद पढ़ लेंगे। तो यहां पर क्या हुआ कि आप अपनी चीजों को जो आप बताना चाहते हैं वह सामने वाले को कितने प्रभावी तरीके से उसको बता रहे हैं। अर्थात प्रभावी तरीका कौन सा होता है कि भाई आप इधर उधर की बात मत करो। क्या मैंने आपको अभी इधर, अगर मैं चाहता तो आपको क्या करता, यहां पर मैं ये पूरा एक क्रमबद्ध तरीका क्यों अपना रहा हूं, जो चीज मैं कह रहा हूं वह इस तरह से ही क्यों आगे बढ़े, ताकि मैं ऐसा ना करूं कि पहले मैं इस पर बात करूं, फिर इस पर, फिर मैं इस पर आऊं, फिर मैं इस पर, नहीं, एक तरफ से। अर्थात जब आप क्रमबद्ध तरीके से इधर उधर आपको नहीं जाना है, कोई भी चीज आपको क्या करना है, रिपीट नहीं करना है। मतलब एक ही बात कहा और अगले पैराग्राफ में फिर से आप उसको क्या कर रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं। तो यहां पर अगर जैसे कोई व्यक्ति कब रिपीट करता है, आ आ आ कब करता है, जब उसके पास कंटेंट क्या हो, कम हो। तो UPSC यह चेक करना चाहता है कि जो विषय आपने चुना, चूंकि आपको दिए गए आठ निबंध, आठ में से कौन सा आपको चुनना है ये आपने डिसाइड किया। तो जब आपने डिसाइड किया तो आपको उस पर क्लियरिटी होनी चाहिए कि नहीं, आए आए तो नहीं करना ना, अच्छा ये बोला फिर से कुछ आगे बढ़े, फिर से अच्छा सर वो वाला फिर से बताते हैं, इसका मतलब क्या है, आप कंफ्यूज हैं, और कंफ्यूज आदमी को क्या अधिकारी बनना चाहिए, नहीं बनना चाहिए। तो आपको क्या करना है, जो भी चीजें लिख रहे हैं उसमें रिपीटेशन नहीं होना चाहिए। कुल मिलाकर अगर आप क्रमबद्ध तरीके से आपने अपने टूप, चुने हुए टॉपिक को डायनामिक तरीके से प्रस्तुत करने के क्रम में क्रमबद्धता को बनाए रखा, तो UPSC यही चेक करना चाहता। दरअसल आप जब अधिकारी बनेंगे तो आप आदेश देंगे, आपका जो आदेश है बहुत छोटा होना चाहिए और बहुत सारगर्भित होना चाहिए, बहुत मीनिंगफुल होना चाहिए। कैसे लिखोगे आप अच्छे आदेश? जब आप निबंध अच्छे लिखो। जब निबंध अच्छा लिख रहे हो तो यही तो एक प्रक्रिया है जो आपको अधिकारी बनाएगी। आखिर क्यों UPSC आपसे लिखकर चेक करवाता है? वो चाहता तो आखिर कॉपी क्यों चेक करवाने का खर्चा पालता? एमसीक्यू के माध्यम से क्या कर लेता, टेस्ट कर लेता। फिर से कहता कि जितने भी जीएस के पेपर होंगे, है ना, मुख्य परीक्षा के, उसमें भी ऑब्जेक्टिव कर देता, मशीन में डाला जाता, खर्र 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 खर्र, आपका स्कोर आ जाता, दो मिनट में पेपर आपका पता चल जाता, रिजल्ट पता चल। क्यों लिखवाना चाह रहा है? आपकी पर्सनालिटी के भैया आगे आदेश जारी करना है, आपको एड्रेस करना है समाज को, आपको आगे चलकर नीतियां बनानी है। तो जब आप अच्छे तरीके से आपके पास नॉलेज होगा, उसको अच्छे तरीके से प्रस्तुत कर पाओगे, किसी भी मुद्दे पर डायनामिक सोच रखोगे और उसको जनता को कन्विंस कर ले जाओ। और जनता को कैसे कन्विंस करेंगे? कठिन कठिन भाषा में। अरे भैया हमारे यहां पर अभी इस जो लिटरेसी हमको कहा जाता ना कि हम 74% 75% लिटरेसी है, उसमें पढ़े लिखे लोग नहीं है। वो बस क्या है, कमला ने कमला लिखकर कमला पढ़ ली, बस। उनको सिंपल तरीके से आपको बताना है। तो जब सिंपल तरीके से बताना है तो निबंध क्या है, उसको चेक करने का एक माध्यम। ठीक है, अगला है कि आप अपने विचार, अपने विचारों में, है ना, कितनी तार्किकता रखते हैं, कितनी तार्किकता रखते हैं, कितनी विवेकशीलता रखते हैं, है ना। आप अपनी तार्किकता विवेकशीलता में कितनी वैज्ञानिकता रखते हैं, है ना, वैज्ञानिकता रखते हैं। आप किसी भी चीज को कब समस्या के रूप में देखते हैं, कब चुनौती के रूप में देखते हैं और कब समाधान के रूप में देखते हैं, ये सब का क्या होता है, परीक्षण कर लिया जाता है। निबंध दिया ही क्यों गया है? ताकि आपके अंदर की चीजें निकले। तो अरे आपने तो जी हो सकता है जीएस पढ़ पढ़कर पॉलिसिंग कर ली हो, तो जीएस पढ़ पढ़कर सिर्फ पॉलिसिंग किए हो तो क्या होगा, फेल फेल फेल, नंबर क्या मिलेगा, 70 80, और दूसरे को क्या मिलेगा, 170 175। तो यहां पर यह देखा जाता है कि आपकी गहराई कितनी है, आप किसी विषय में कितनी गहराई में उतर पाते हो, क्या उतर भी पाते हो कि बस टच करके। जैसे बहुत से लोग क्या करते हैं, 10 घंटे में पूरी ज्योग्राफी, 10 घंटे में, 10 घंटे नहीं, अब चलो एक नया कॉन्सेप्ट आ गया, लोगों को लगा कि sunil sir ने 10 घंटे को बड़ा आलोचना कर दिया, अब उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा करो भाई, क्या करो, बीस बीस घंटे की क्लास करो। अरे भाई 20 घंटे की क्लास से, हिस्ट्री की क्लास, 20 घंटे की ज्योग्राफी की क्लास से UPSC क्रैक होता तो काहे को लगते दो दो पंचवर्षीय योजना, काहे दस दस साल लग जाता है? सोचे कभी? लेकिन नहीं। आप क्या थे दरअसल, आपके अंदर एटीट्यूड था ही नहीं। आप तो गलत, आपको क्या पता चला? आप किसी ने पूछा क्या कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे। अरे कुछ तो कर लो। तो आपने कहा कि सबसे बड़ी वाली तैयारी करेंगे। किसकी तैयारी करेंगे? IAS की तैयारी करेंगे। और IAS की तैयारी करने के लिए तो चल दिए, लेकिन दिमाग में तो IAS का हुआ एप्टीट्यूड है ही नहीं ना। और जब नहीं है तो आप बताओ बीस, आप 20 घंटे की ज्योग्राफी की क्लास, 20 घंटे की इतिहास की क्लास कर को घूम रहे हो, आपने एक क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहा है। और यही चीज होगा तो क्या होगा, फेल हो, फेल होने वाले की संख्या बढ़ेगी। यूट्यूब ने क्या किया, बहुत सी चीजों को बर्बाद भी किया है। यूट्यूब ने सब कुछ अच्छा नहीं किया। यूट्यूब ने क्या किया, लोगों को अवसर दिया कि भैया अच्छा कंटेंट डालो। लोगों ने सोचा अरे काहे को इतनी मेहनत करें, ये कौन से, इनको अधिकारी थोड़ी बनना है, इनको अधिकारी बनना होता तो यहां पर थोड़ी आए होते। अब वो साफ साफ लिख देते हैं ऊपर 20 घंटे में, है ना, बीस ट्वेंटी आवर्स में क्या हुआ, पूरा इतिहास। अरे तो जब ऐसा इतिहास पढ़ोगे तो क्या होगा, इतिहास में बहुत से लोग आए और शहीद हो गए, आप भी क्या हो गए, ऐसा ही होगा। तो इसलिए आपको बनना है या नहीं बनना है ये यहां से पता चलता है। वो UPSC आपको खुरेदती है, कहती है बोलो अपनी बात। आ, आप समझो, जैसे मैं कहूं कि मुझे आपकी नॉलेज को चेक करना है, मैं कहूंगा आप इस मुद्दे पर बोलिए कि मैं आपको चेक करना चाहता हूं कि आपकी सामाजिक सोच क्या है, है ना, आपकी जो है कि राष्ट्रवादी सोच क्या है, आप आर्थिक नीतियों में कैसा सोच रखते हैं। मैं आपसे जितनी ही बात करूंगा उतनी ही आपकी परतें खुलेंगी। और ये क्या है, क्यों लिखवा रहा है वो, सिर्फ आपसे हजार बारह सौ सब क्यों लिखवा रहा है, निकले अंदर से, निकलेगा वही जो भरा पड़ा है। ये मत सोचना कि वहां पर तुम कुछ और लिख दोगे। इसीलिए जिनकी सोच खराब होती है, जो अप, अपनी बात को लेकर स्पष्ट नहीं होते, जो किसी चीज को क्या कहना है वो समझा नहीं पाते, लास्ट में लिख देंगे। और अगर किसी एग्जामिनर ने पढ़ लिया तो यही पूछता, अरे कहना क्या चाहते हो। तो अगर इस कैटेगरी में हो कि बाद में तुमको पता, तुमसे कोई पूछे कहना क्या चाहते हो, तो समझ जाना कि ये पेपर तुम्हारे लिए नहीं है। क्यों हम फेल हो रहे हैं? हिंदी मीडियम के लिए सब लोग कह रहे हैं कम आ रहा रिजल्ट, कम आ रहा है। अरे क्यों नहीं मेहनत करते हो, करो ना मेहनत, करिए। UPSC आपका कॉपी देखकर आपका नंबर, मैं कह तो रहा हूं यहां पर 160 170 नंबर ला सकते हो, करो मेहनत। मेहनत नहीं होगा क्या है, अपनी कमियों को छुपाना है। अरे कायरो, अरे निकम्मो, जब अपनी कमियों को ही छुपाना है तो आए क्यों थे UPSC में? UPSC ने सभी चीजें सबके लिए एक ही जैसी रखी हैं।
जब आप थे ही नहीं तो तैयारी क्यों किया आपने? किसने बोला था? चुना आपने तो अपने आप को तो बदलिए। बनना अधिकारी है, गुण कौन से हैं? क्लर्क वाले। कहां से बना दे कोई अधिकारी? मैं कह रहा हूं आप, आपकी जो संपत्ति है, मान लो आपने जीवन भर कमाया, 10 20 50 करोड़ की संपत्ति है, मैं किसी व्यक्ति को ले जाऊं, चलते हुए पकड़ लाऊं, भैया इसके नाम पे कर दो, कर दोगे? अरे भाई आपको भी अपना परिवार, आपकी संपत्ति, आपकी जिम्मेदारियां, उसको निर्वहन करना, आप भी योग्य ढूंढोगे कि नहीं? शादी विवाह करते हो? होती है शादी विवाह? क्यों आपको अपना पार्टनर आपके हिसाब से चाहिए? क्यों चाहिए? किसी से भी कर लो। तो UPSC जब आपसे कह रही कि हमें आपके अंदर ये गुण चाहिए, तो लाओ गुण या छोड़ दो पेपर, दो ही चीज है, वो नहीं करना है। पढ़ना हमें अपने हिसाब से है, ब्लेम हमें क्या करना है? UPSC पे करना है। तो ऐसे लोगों का कुछ होता नहीं है, ध्यान दीजिएगा। मैंने एक नहीं बीसों एजुकेटर को UPSC को भला बुरा बोलते हुए देखा है, और ये वही लोग हैं जो बिजनेस करते हैं। मेहनत करो, कंटेंट दो, सब कुछ संभव है। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए ऐसा नहीं है कि अलग से कोई केबिन बनाए, यहां पर इंग्लिश मीडियम की कॉपी चेक होगी। लिखो तो सही से, लिखना नहीं है, ठीक है। अगला है UPSC इसके माध्यम से आपका टाइम मैनेजमेंट चेक करना चाहती है। टाइम मैनेजमेंट का मतलब यह है कि बहुत से लोग क्या होता है, पेपर लिया उन्होंने, उनको दो दो हिस्सों में पेपर मिला, सेगमेंट ए अर्थात जो है कि यूनिट ए यूनिट बी। अब इसमें से क्या करना है, उनको चार चार निबंध है। अब उन्होंने ये वाला निबंध ले लिया, मान लो किसी भी क्षेत्र का था, फिलोसफिकल हो सकता है, है ना, साइंस टेक से जुड़ा हो सकता है, एनवायरमेंट से जुड़ा हो सकता है, सोसाइटी से जुड़ा, कोई ले लिया और इसको इतना लिखे इतना लिखे, लिखते लिखते ना भो खो गए, खो गए। मैंने क्या कहा, खो गए। फिर उनको बाद में याद, अरे अब तो हमारे पास आधे घंटा ही बचा है और हमारे पास अभी इस सेगमेंट का ये वाला जो निबंध था ये तो बचा हुआ है। फिर क्या करते हैं, निपटाते हैं। ये क्या बताता है कि आप प्लानिंग अच्छे से नहीं करते हो, आपको अभी इतने तीन घंटे में क्या क्या कैसे अपने आप को प्रेजेंट करना इसकी आपने प्लानिंग नहीं की। और समझो कि जो टाइम मैनेजमेंट नहीं कर सकता, जिससे मतलब UPSC क्या चेक कर रही है, वो कह रही है कि तुमको हम डीएम बना रहे हैं, तुमको हम सचिव बना रहे हैं, तुमको हम कैबिनेट सेक्रेटरी बना रहे हैं, बच्चा तुम देश चलाओगे, प्रधानमंत्री आएंगे जाएंगे, तुम बने रहोगे, तुमको हम वो बनाना चाहते हैं, और तुम टाइम मैनेजमेंट नहीं कर पा रहे हो रे, तो तुम कैसे देश चलाओगे, कैसे देश का मैनेजमेंट संभालोगे?
तो यहां पर टाइम मैनेजमेंट के माध्यम से UPSC ये चेक करना चाहता है कि आपके अंदर डिसिप्लिन कितना है। ज्ञान हो गया, प्रवाह हो गया, गहराई हो गई, डायमेंशन हो गया, तार्किकता, विवेकशीलता, लेकिन मैनेजमेंट है कि नहीं? आप सब कुछ हो लेकिन 10 मिनट के काम को 3 दिन में करते हो, कैसे कोई करवा ले तुमसे काम? इसलिए क्या है टाइम मैनेजमेंट आपको। अब कुछ लोग कहेंगे सर हमें करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ दो निबंध लिखने हैं, मान लो निबंध ए और बी, और इस दोनों में शब्द लिखने हैं 1000 से लेकर 1200, तो एवरेज मान लो सर 2200 शब्द लिखने। सर मैं जो है कि 3000 शब्द लिख सकता हूं। अरे 3000 नहीं, मैं भी आप भी सब कोई अगर लिखने की ही बात आ जाए और कुछ भी लिखना हो तो हो सकता है हम 3500 भी और 4000 शब्द लिख दें, लेकिन निबंध जब देख लेना हाथ काम नहीं करते हैं, समझ में नहीं आता है अरे हुआ क्या, ये लिखा क्या है। 8 में से 2 निबंध जरूर लिखने हैं, लेकिन निबंध चुनते ही आपको कम से कम केवल 2 निबंध डिसाइड करने में कि ए यूनिट से एक और बी यूनिट से हमें 2 निबंध लेने हैं, और मान लो 2 ही निबंध लिखने के लिए आपको कौन से 2 लेने हैं यही डिसाइड करने में अगर आपका 20 से 25 मिनट भी चला जाए ना तो समझना गनीमत है। अगर 20 से 25 मिनट में सिर्फ टॉपिक डिसाइड कर पाओ कि हाँ ए और ए, बस इतना कर पाओ तो भी समझना तुम अच्छा लिखते हो निबंध। अगले कम से कम आप समझो 40 से लेकर 50 मिनट तक आप इसकी फ्रेमिंग करने वाले हो। अगले 40 से 50 मिनट सिर्फ फ्रेमिंग करने वाले हो कि भैया मैं ऐसे लिखूंगा, मैं प्रस्तावना ऐसे लिखूंगा, मैं मेन बॉडी में ये पॉइंट डालूंगा, मेरा कंक्लूजन ऐसा होगा। ये सिर्फ इतना, अभी लिखना चालू नहीं, 1 घंटा बीत गया लिखना चालू नहीं किए, अब बचे हैं 2 घंटे और उस 2 घंटे में आपको लिखना है 2200 शब्द। और ध्यान देना ऐसा लिखना है कि एग्जामिनर बटर की तरह से, जैसे होता नहीं कि आप कहीं सड़क पर जा रहे हो, है ना, और किसी ने आपके स्वागत के लिए बड़े अच्छा खुश है, किसी ने फूल बिछा दिए, किसी ने उसी पर तेल गिरा दिया, मोम लगा दिया कि भैया कहां तक चल कर आओगे, वहीं तक आओ, वहीं तक तेल गिरा देते हैं, फिसलते हुए चले आना। और आके फिसलता हुआ आदमी आ गया, और भैया कोई दिक्कत तो नहीं, सब ठीक है, अच्छा चोट तो नहीं लगी ना, अच्छा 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 ठीक आ गया। तो आपको यहां पर क्या करना है, तार्किकता, विवेकशीलता, प्रवाह, डायमेंशन सब कुछ लेकर चलना है। शब्द तक नहीं आते हैं। जब एग्जाम हॉल में बैठते हो ना तो आप पंखे की स्पीड भी नहीं देख पाते हो, पसीना आता रहेगा लेकिन पूछ नहीं, देख नहीं पाओगे कि हिल भी रहा है कि नहीं, समय नहीं होता, शब्द नहीं आते, कई बार आप एकदम उलझ जाते हो। लेकिन क्या करना है, ठीक है, इसलिए अच्छे से मेहनत करो, टाइम मैनेजमेंट। क्या हम ये समझ पाए? अच्छा, ये उसके अलावा और वो आपसे क्या चेक करता है कि भाई कोई, बहुत से लोग होते हैं कि वो किसी चीज को, अपनी बात को, अपने ज्ञान को, है ना, बहुत ही सरल सहज तरीके से, डायनामिक तरीके से, क्रमबद्ध तरीके से कह ले जाते हैं, लेकिन बार बार उनका देसीपन आ जाता है। मतलब वो अपनी भाषा में बोलते बोलते, जैसे मान लो मैं ही यही बताते बताते अब मैं कहूं अरे भैया ऐसन ऐसन होत रहे हो और एतर एतर कैल गई और एतर निबंध पूरा हो गई, ऐसे बोलने लग जाऊं। या मैं कहूं अरे हमने जे बतायो ऐसे ऐसे होता है, अब जे कर लो, बहुत है की बात, इतने तो ऐसे ही तो कहते हैं, जे होता है ऐसे वैसो। अगर मैं ऐसी चीज बोलने लग जाऊं तो आपके दिमाग में कुछ आ नहीं गया कि गुरुजी क्या हो गया, कोई सॉफ्टवेयर में खराबी आ गई क्या, ऐसा होगा। इसका मतलब UPSC ये भी चेक करना चाहती है कि आप जो बात कह रहे हैं उसमें अनुशासन कितना है, अनुशासन कितना है। और अनुशासन मतलब कि आपकी भाषा कैसी औपचारिक है। बहुत से लोग लिखते हैं कि मोदी, मतलब वो क्या करते हैं, मो, मैं बोलूंगा कि मोदी जी आज यहां पर गए और उन्होंने इस प्रकार का एक स्कीम लॉन्च किया। कुछ लोग कहेंगे मोदी और जी हटा देंगे, ऐसा लगेगा जैसे उनका दोस्त है, हाँ जवाहरलाल नेहरू, ऐसा उन्होंने किया, और कुछ लोगों ने किया भी नहीं, मतलब कुछ और ही लिख देते हैं। ऐसा लगता है कि जवाहरलाल नेहरू जी के साथ यही ये बताते थे जवाहरलाल नेहरू जी को ऐसा ऐसा कीजिए। तो ये देखा जाता है कि जो आप कहना चाहते हो उसमें अनुशासन कितना है, उसमें औपचारिकता कितनी है। मतलब कई बार क्या होगा, आप हो सकता है अनौपचारिक तरीके से किसी बात को आसानी से कह ले जाओ, लेकिन औपचारिक तरीके से जब कहना हो तो हाथ पैर फूल जाते हैं। जैसे सबने बचपन में क्या हुआ, एप्लीकेशन लिखा होगा, है ना, एप्लीकेशन लिखा हो, एप्लीकेशन में क्या लिखता था कि महोदय सबने निवेदन ये है कि मुझे कल से बुखार आया, मैं ऐसे ऐसे टूट रहा था। अगर इसी चीज को अनौपचारिक तरह से कहना तो क्या कहोगा, गुरुजी कल हम स्कूल नहीं आए थे, मास्टर साहब पूछे क्यों नहीं आया, अब मास्टर साहब बीमार है गो, मैं बीमार है गो, बुखार आएगा मैं क्या करता हूं मैं बताओ, आएगा बुखार। अब ये क्या तरीका हुआ, इसमें आपने बड़े आसानी से अपने आप को एक्सप्रेस कर दिया, बात कह दिया, बुखार ही आया, लेकिन बुखार लिखने के क्रम में, कहने के क्रम में अलग-अलग तरीके से आता है। तो जब आप एप्लीकेशन लिख रहे हैं तो उसमें औपचारिकता डालते हैं, औपचारिक इनपुट, तो आप अनुशासन दिखाते हैं कि माननीय महोदय ऐसे ऐसे मुझे बुखार आया था और मेरा बुखार ऐसा है कि ये एप्लीकेशन लिखना पड़ रहा है। समझ पा रहे हैं क्या मेरी बात को? ठीक, अगला यहां पर चेक किया जाता है कि भाई आप जो भाषा में लिख रहे हैं उस भाषा में प्रवाह तो आप डाल रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं अशुद्धियां हो रही हो। कई लोग इतना अशुद्ध लिखते हैं कि हम बता भी नहीं सकते।
तो एग्जामिनर ये समझता है कि इसको मुझे पढ़ना है कि रिजेक्ट करना है। अच्छा, वो रिजेक्ट कर भी नहीं पाता, उसमें क्या करते हैं, अंडरलाइन किया है उन्होंने, निबंध लिखा है, एक लाइन अंडरलाइन किया है, और जो लाइन अंडरलाइन किया है उसमें दो शब्द क्या है, अशुद्ध लिखे हुए हैं। तो यहां पर यह देखा जाता है कि दरअसल आप जो कर रहे हैं उसमें शुद्धता क्या है। अगर शुद्धता होगी, क्या होगी, स्वीकार्य योग्य होगी। और निबंध में लास्ट चीज कि आपने जो कुछ भी कहा उसमें सजावट कितना है, कि मतलब जैसे आप अधिकारी हो, डीएम बन गए, आप कहीं पर अपनी बात कहने गए, आप उस बात को कह के कितना मन मोह लोगे, कितने लोगों का दिल जीत लोगे। और आप जब स्टेज से उतरो, लोग कहें अरे भैया कितने अच्छे डीएम साहब थे, कैसी भाषा बोलत रहे, हमरे जैसी एकदम बिल्कुल हमरे जैसी, लेकिन बोलत कितो अच्छों से रहे ना ही, कितो अच्छों से बोलत रहे। तो जब आप सजावट का मतलब क्या है कि किसी चीज को कितने, कि भैया कहीं पर आप अंडरलाइन कर दो, कैसे पैराग्राफ चेक कर चेंज करते हो, कैसे टेक्स्ट को छोटा बड़ा, जैसे कई जगहों पर क्या लिखा होता है, आप पैराग्राफ चेक करें तो पैराग्राफ कैसे चेंज होता है। मान लो आपने ये पैराग्राफ लिखा, अगला पैराग्राफ यहां, हो सकता है अगले पैराग्राफ पर कोई एस कैपिटल, मान लो कोई शब्द लिख रहे हो हिंदी इंग्लिश में, उसका पहला अक्षर आपने बड़ा कर दिया, छोटा कर दिया, कहीं पर आपने अंडरलाइन कर दिया, तो सजावट। क्या हम इस चीज को भी समझ पाए? अब आ जाते हैं हम लोग कि आखिर UPSC के UPSC निबंध के माध्यम से क्या-क्या चेक करना चाहता है। क्या हमारे ये तीनों पॉइंट्स क्लियर हो गए? क्या क्लियर हुए कि नहीं क्लियर? ठीक, सब लोग बताइए। ठीक, बिल्कुल बढ़िया से ना। अभी क्लास खत्म नहीं, बस पानी पी लेने दो बच्चे, थोड़ा सा पानी पी लेने दीजिए। एक बार सेशन को शेयर नहीं कर रहे, बताओ, सोच रहे हो कितनी मेहनत की हमने। हमारे घर वाले आज हम पर तरस खा रहे थे, क्या बेटा ऐसे है ना, ऐसे हाथ फेर कर कि भैया जाए रहे हो, आए जाइयो घरे, है ना, देखो ना छोटे छोटे बच्चा हैं, छोटे छोटे भैया लोग हैं, आए जाइयो। उनको भरोसा ही नहीं था, इतो मेहनत के, और तुम चलो ठीक है, चलो एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा पानी पी लें फिर आगे बढ़ते हैं। एक मिनट पानी। आज से आपकी अभय सर की भी क्लास है, ठीक है ना, अभय सर की भी क्लास है।
चलिए, तो अब मैं आपको बताता हूं कि एक अगर हमें ये पता हो कि भाई हमने ये समझ लिया कि UPSC निबंध के माध्यम से क्या चेक करना चाहता है, फिर प्रश्न आएगा कि आखिर UPSC एक अच्छा निबंध मानता किसको है, ताकि जब हम लिखने का प्रयास करें तो हम अच्छा निबंध लिख सकें। तो हमें ये समझना होगा कि एक अच्छे निबंध में क्या-क्या चीजें होनी चाहिए। चलिए आइए मैं इसको भी यहां पर लेता हूं। ठीक है, अच्छे निबंध में क्या-क्या होना चाहिए, क्या-क्या। ठीक, अभी देखिए मैं ये प्रश्न ये आएगा आपका, ये भी आप कर सकते हो कि सर कि हमें आप ये क्यों बता रहे हो। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि जब मैं आपको निबंध लिखना सिखाऊंगा, मैं आपको बताऊं कि भैया प्रस्तावना इतने प्रकार से लिखी जाती है, मुख्य बॉडी में ये चीजें डाली जाती हैं, कंक्लूजन में ऐसी चीजें आनी चाहिए, तो आपको पता तो रहे कि आखिर मैं ये सब अप्रोच क्यों अपना रहा हूं। तो इसीलिए कि आज अगर कोई आपके पास टॉपर आए, आपसे किसी ने कहा कि भैया ये लो निबंध, सबसे बेहतर निबंध, तो आखिर उस बेहतर निबंध में आपको क्या-क्या मिला होगा, UPSC किस प्रकार के निबंध को बेहतर मानता है, अगर हमें यह पता चल जाए तो हम जब लिखने का प्रयास करेंगे तो हम वही अप्रोच फॉलो करेंगे। ठीक बात, वही अप्रोच क्या करेंगे हम फॉलो करेंगे। तो आइए एक अच्छे निबंध में क्या-क्या होना चाहिए, एक एक पॉइंट। सबसे पहले किसी भी अच्छे निबंध में होना चाहिए रचनात्मकता, या फिर आप इसी को कह सकते हो नवाचार, इनोवेटिव आइडियाज। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे मैंने आपको कुछ देर पहले गाय का एग्जाम्पल दिया, फिर से उसी गाय को ले लेते हैं क्योंकि गाय पर सबने निबंध लिखा होगा। अब आपको मिल गया कि गाय पर आपको निबंध लिखना है, और जब गाय पर आपको निबंध लिखना है तो आपकी गाय कितनी रचनात्मक, रचनात्मक तरीके से एग्जामिनर के पास पहुंचती है। क्या अभी भी वह गाय जो है उसके चार पैर हैं, एक पूंछ है, क्या अभी भी वो दूध देती है, क्या उसका भी नाम अभी कुछ है, है ना, क्या अभी भी वो घास खाती? नहीं। अब वो सब कुछ ये करते हुए वह गाय क्या होगी, वह हो सकता है एक परिवार का सदस्य हो। जैसे आप क्या कर सकते हो, इसके अपने सांस्कृतिक मूल्यों से जोड़ सकते हो।
कि गाय, हमारे परिवार में एक गाय है जिसका नाम यह है, वह हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई है। जब मैं वैदिक सभ्यता को पढ़ता था तो वहां पर गाय का ऐसा रूप मिलता था, वह रूप मैंने पढ़ा था। आज मैं उस गाय को अपने घर में देखता हूं तो मुझे एक सांस्कृतिक संतुष्टि का अभाव होता है। इसका मतलब है कि कोई भी चीज कितनी रचनात्मक तरीके, और रचनात्मकता का मतलब क्या है कि क्या कोई आपके पास कहानी है, क्या आपके पास कोई कोटेशन है, क्या आपके पास कोई गीत है, क्या कोई आपके पास कविता है, क्या आपके पास कोई पंक्ति है, क्या आपके पास कोई रिपोर्ट है। तो जब सब लोग क्या करेंगे, अब एक बात बताइए, लिखेंगे सब लोग। मान लो आपसे निबंध पूछ लिया जाए और निबंध ये है कि हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने मीडिया को लेकर टिप्पणी की कि मीडिया कई बार क्या होता है, झूठ मूठ का ट्रायल करने लगता है। तो मीडिया ट्रायल पर उन्होंने कोई बात की, अब उस बात को आप कैसे कहोगे? एक सिंपल सा तरीका कि सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में दिए गए इस निर्णय में बात कहा, ये कुछ नहीं हुआ। ये ऐसा लग रहा है कि किसी ने पेपर पढ़ा था और लिख दिया। आप कितने तरीके से आप क्या कर सकते हो, आप लोकतंत्र में मीडिया की भूमिका, लोकतंत्र या किसी भी पॉइंट में कि भैया उससे जुड़ी कोई कहानी, कोई घटनाक्रम, कोई वाक्य, कोई का, कोई भी चीज आपने अगर उसमें किया है तो सभी का अपना अपना जीवन है, क्योंकि यहां पर क्या चेक किया जा रहा है, नॉलेज चेक किया जा रहा है। तो सब लोग अपने अपने कंटेंट को, अपने अपने टॉपिक को कितने इनोवेटिव, कितने रचनात्मक तरीके से लिख सकते हैं। तो जो जितना ही ज्यादा रचनात्मक और नवाचार, इनोवेटिव आइडियाज के साथ अपने निबंध को लिखेगा वह उतना ही बेहतर होगा। अगला है दूसरी चीज कि आप अपने निबंध में, अपने निबंध को की व्याख्या कितना ज्यादा करते हो। व्याख्या अर्थात आपका जो अप्रोच है, क्या किसी चीज को बस आपने कह दिया, मालूम चला 600-700 शब्द में आपके सब डायमेंशन पूरे हो गए, आपने कुछ जो याद आ रहा था बस आपने वही लिख दिया, नहीं। तो अगर आपका जो अप्रोच है वह व्याख्या, व्याख्यात्मक है और उसमें भाव का इनपुट है, भाव का मतलब इमोशन, जैसे मैं जो कह रहा हूं उसमें मेरा इमोशन निकल रहा है, मेरे हाव भाव के माध्यम से आप मेरे इमोशन को समझ सकते हैं। तो क्या अगर आपने किसी निबंध में डिटेल में लिखने का प्रयास किया होगा और डिटेल में लिखते समय हर जगह अपने जीवन से जुड़ी हुई घटनाएं, समाज से जुड़ी हुई घटनाएं, किसी रिपोर्ट, किसी इमोशनल चीज, कोई स्टोरी आप डालते चल रहे हैं, तो निबंध क्या होगा आपका, अच्छा होगा।
ठीक है, अगला है प्रवाह, कि भैया आपके निबंध में प्रवाह कितना है। प्रवाह का मतलब है कि एक बार कोई आदमी पढ़ता चला गया और एकदम चला जाए। जैसे आपने कुछ सड़कें देखी होंगी, कुछ सड़कें ऐसी होती हैं जिन पर आप चढ़ जाइए तो आपको लगता है जहां तक खत्म होगी वहां तक चलेंगे। कुछ सड़कें ऐसी होती हैं कि बस हमेशा आदमी एक बार गड्ढे में घुस जाता है तो उसको लगता है कि भैया गड्ढा ही आगे सड़क खत्म हो गई। प्रवाह कितना है, जो कहना चाहते हो वो कितने शानदार तरीके से, कितने स्मूथ तरीके से कहते हुए आप बढ़ जाते हो। तो प्रवाह, जिस निबंध में जितना अधिक प्रवाह होगा, एग्जामिनर क्या होगा, उतना ही कम परेशान होगा। वह बड़ा सा एक लेख आपका जो हजार से बारह सौ शब्दों का है, वह बहुत ही पढ़ते हुए बहुत इसको एंजॉय करने वाला। तो प्रवाह बहुत बड़ा रोल यहां पर प्ले करता है। अगला है संक्षिप्तता। अब प्रश्न आएगा कि मैंने एक जगह कहा व्याख्यात्मक, दूसरे जगह मैं कह रहा हूं संक्षिप्तता। तो संक्षिप्तता का मतलब यह है कि आपने कोई डायमेंशन अपनाया तो डायमेंशन इतना, किसी एक डायमेंशन पर इतना ज्यादा मत चले जाइए कि मालूम चला कि निबंध तो कुछ और था, उसका एक डायमेंशन बताते हुए आप जो है कि 400 शब्द खा गए। आपको बताने थे 15 डायमेंशन, लेकिन एक डायमेंशन में ही आप 400 शब्द खा गए, तो बाकी क्या बताओगे। तो इसका मतलब है कि संक्षिप्तता तो हो लेकिन डायमेंशन के साथ हो। अगला है क्रमबद्धता, कि जो बात आप कह रहे हैं क्या वह क्रमबद्ध तरीके से है कि नहीं। जैसे मैंने इस पूरी क्लास को एक क्रमबद्ध तरीके से आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूं। अगर क्रमबद्धता ना होता तो मैं आपको हो सकता है मैं बता देता कि रेफरेंस ऐसा लिखा जाता है, फिर मैं कहता हूं अच्छा अभी तो जान लीजिए पहले कि UPSC में इसका इंपॉर्टेंस क्या है, फिर मैं कहता कि टॉपर्स कैसे लिखते हैं, मैं ऐसी ऐसी बातें करता। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, क्रमबद्धता तरीके से, अर्थात दिशा आपकी इंपॉर्टेंट है। तो अगर आपकी दिशा ठीक है, क्रमबद्धता ठीक है, तो ये हो गया चौथा पॉइंट, ये हो गया पांचवां पॉइंट, क्रमबद्धता, है ना। तो जिस निबंध में क्रमबद्धता होगी वह निबंध क्या होगा, अच्छा माना जाएगा। अगला है विश्लेषणात्मक। अगर आपका जो अप्रोच है वो विश्लेषणात्मक है कि आप किसी चीज का एनालिसिस करते हो, आप सिर्फ किसी एक चीज को बस कह नहीं देते हो, बल्कि उसके लिए तर्क, उसके लिए प्रमाण, उसके लिए आप तथ्यों को सामने रखते हो, हर चीज जो कहते हो तार्किक तरीके से डेटा के साथ कहते हो। लेकिन ध्यान देना, डेटा इतना ना हो कि वो प्रवाह को ब्रेक कर दे। अर्थात एनालिसिस करने की जैसे बात होती है कि भाई द हिंदू पढ़ते हो आप, एनालिसिस करते हो, तो आपके अंदर विश्लेषणात्मक क्षमता कितनी है उसका क्या होता है, परीक्षण किया जाता है। अगर आपका निबंध विश्लेषणात्मक है, किसी एक डायरेक्शन में नहीं फ्लो हो रहा है, चाहे वो सरकार के खिलाफ हो या सरकार के पक्ष में हो, हमेशा हमें क्या करना है, संतुलित विश्लेषण जब हम करते हैं तो क्या करते हैं, संतुलित स्थापित करने कि ठीक है ये भी बात ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन हमारा डायरेक्शन क्या होगा, ऐसा होगा। अगला तो ये हो गया छठवां पॉइंट। अगला है संपूर्णता, संपूर्णता का मतलब है कि जो आपने टॉपिक उठाया उसके सभी पक्षों को कवर करिए, क्योंकि टॉपिक आपने चुना है तो आपको उसको संपूर्णता में लिखना होगा। आप ही संपूर्णता में नहीं लिखोगे तो कौन मानेगा? तो संपूर्णता क्या हो जाती है, इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो जिस निबंध में संपूर्णता होगी कि भाई जो टॉपिक आपने पढ़ा उसके जितने भी डायमेंशन हो सकते हैं, मैक्सिमम मैक्सिमम डायमेंशन को कवर। ऐसा नहीं है कि आप मान लो कोई टॉपिक आपने उठाया उसके पंद्रह डायमेंशन हो सकते थे, आप पंद्रह लिखो, लेकिन जो लिख रहे हो संपूर्णता में लिखो, पूरी बात लिखो। ऐसा ना हो कि बस आपने बोल दिया, एक इशारा कर दिया कि ऐसा होता है, अरे क्यों होता है, कैसे होता है, सब कुछ आगे आगे जैसे बढ़ेंगे ना और भी चीजें क्लियर होती चली जाएंगी। अगला है कि जो आपका निबंध है वो प्रासंगिक होना चाहिए, मतलब आप लिखते ही चले जा रहे हो। मान लो इंडियन सोसाइटी पर कोई निबंध आपसे पूछा गया कि महिलाओं की वर्तमान स्थिति को बदलने के लिए हमें आर्थिक उत्थान करना जरूरी है। अब उसको आप लिख रहे हो कि हाँ पैसा आएगा तो ये होगा ये होगा, सिर्फ आपका क्या है उसमें एक क्या दिखा रहा है, पैसा और महिलाओं की स्थिति, नहीं इतना ही नहीं है, उनके पूरे समाज में आने वाले बदलाव। तो आपके निबंध की प्रासंगिकता क्या है कि जो बात कह रहे हो वो कितना प्रासंगिक है। जो आपकी बात जितनी ज्यादा प्रासंगिक होगी उतना ही क्या होगा, अच्छा होगा। तो यहां पर जिस निबंध में प्रासंगिकता का भाव होगा वह बेहतर माना जाएगा। ठीक है, अगला आपका जो निबंध है वह कितना आशावादी है या कितना भविष्यवादी है। मतलब जो लोग अपने निबंध में एक पॉजिटिव इनपुट छोड़कर जाते हैं कि साहब निष्कर्ष तक तो आ गए हो, देखो हम कितना अच्छा सोच रखते हैं, तो अपने आप क्या होगा, आपका निबंध अच्छा होगा। तो निबंध आपका आशावादी और भविष्यवादी होना चाहिए। आपके निबंध में अगली क्या चीज देखी जाती है कि भैया आपका नजरिया कितना स्पष्ट है, स्पष्ट नजरिया। कुछ लोग क्या होते हैं, जीवन भर कंफ्यूज रहते हैं, तो कंफ्यूज लोगों के लिए UPSC नहीं है। ठीक है, अगला कि आप जो कह रहे हैं उसमें कितने प्रकार के, इसमें लिख लीजिए, कितने प्रकार के विचार, कितने प्रकार के विचारों का समावेश है, कितने प्रकार के विचारों का समावेश। जितने अधिक विचार होंगे और जितने भी आप चाहे अपने पक्ष के हों या विपक्ष के हों, जितने अधिक से अधिक विचारों को साथ में लेकर चलेंगे वह आपकी पर्सनालिटी के उतने ही डायमेंशन को क्या करेगा, बताएगा। तो अगर आपके निबंध में ये सब चीजें आ गई तो आपका निबंध क्या हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। नंबरिंग कर लीजिए, six seven eight nine ten eleven, है ना, तो दस ग्यारह ये पॉइंट्स हैं, इन्हीं पर आपके निबंध का परीक्षण होना है। अब बताओ आसान है कि नहीं? बोल दो सब लोग, बोल दीजिए सब लोग, आसान है कि नहीं? मैंने क्या बोला था, मेहनत करो, सही दिशा में करो, सही उद्देश्य के लिए करो, हर चीज आसान है।
एकदम आसान है। अभी देखो, अच्छा एक चीज और, अभी हम क्लास बंद कर रहे हैं, आपको कसम है सबको, ठीक है, बहुत मेहनत किए हैं सभी लोग, अच्छा अच्छा कमेंट करके जाइएगा और फैला दीजिए इस वीडियो को, यही हमारे लिए गुरु दक्षिणा होगी। करिए दम, दमदार, अगर पसंद आया हो तो, खराब लगा हो तो खराब कमेंट करिएगा, लेकिन कमेंट करके जाइएगा, ठीक है। क्लास बंद कर रहे हैं, अच्छे अच्छे कमेंट का इंतजार रहेगा, हम भी आपकी आईडी से जोड़ना चाहते हैं। Thank you so much, thank you so much. बाकी इसके आगे की जर्नी अभी बहुत कुछ बचा हुआ है, अभी हम यहां पर हैं, यहां से लेकर यहां तक आना है, अभी लंबी जर्नी है, इसके आगे जर्नी कल होगी, ठीक है। Thank you.